हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रुद्र प्रताप सिंह और आज के इस मैथमेटिकल सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं क्या class_9th का प्रश्नावली-8 चतुर्भुज का Oneshot कंप्लीट करेंगे इस पूरे चैप्टर को एक बार में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए कि इस प्रश्नावली में अपने पास में दो हिस्से हैं, 8.1 और 8.2। 8.1 में अपने पास में परिचय रहता है और चतुर्भुज के कुछ गुण जो है अपन उनके बारे में पढ़ते हैं, और 8.2 में जो है मध्य बिंदु प्रमेय और उसका जो विलोम है उस कॉन्सेप्ट को अपन स्टडी करते हैं और उसके ऊपर उसके आधार पर जो अपने पास में क्वेश्चन है उनको अपन हल करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, सबसे पहले अपन शुरू करते हैं बिल्कुल बेसिक से। चतुर्भुज अपने पास में क्या होता है, तो कोई भी अपने पास में एक चार भुजाओं वाली जो एक बंद आकृति होती है उसको अपन चतुर्भुज कह देते हैं। एकदम सिंपल भाषा में अपन ये बोलेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए आपके पास में ये चतुर्भुज ए बी सी डी है, तो इस चतुर्भुज में आपके पास में जो है चार भुजाएं होने वाली हैं। कौन कौन सी, एक तो देखो ये ए बी हो जाएगा, ठीक है, मैं इसका नाम भी लिख देता हूँ कि अपने पास में चार भुजाएं हैं ए बी, फिर दूसरी भुजा जो है आपके पास में वो क्या है बी सी, फिर तीसरी भुजा आपके पास में क्या है सी डी, और फिर चौथी भुजा आपके पास में क्या है डी ए। तो ये जो है जो है चार भुजाएं हो जाती हैं। फिर इसमें जो है इस चतुर्भुज में अपने पास में जो है चार कोण भी होने वाले हैं। कौन कौन से, ज़रा यहाँ पे आप देखेंगे। सबसे पहले देखिए कोण ए हो जाएगा, कोण बी हो जाएगा, कोण सी हो जाएगा, कोण डी हो जाएगा। तो ये अपने पास में चार कोण हैं, तो इसका जिक्र आप ऐसे करेंगे, कोण ए, कोण बी, कोण सी और कोण डी। फिर नेक्स्ट अपने पास में जो है इस चतुर्भुज में चार शीर्ष हैं। ठीक है, अब शीर्ष कौन से हैं, देखो ये वाले, ये हो जाएगा शीर्ष ए, ये वाला हो जाएगा आपके पास में क्या शीर्ष बी, ये हो जाएगा आपके पास में शीर्ष सी, और ये हो जाएगा आपके पास में क्या शीर्ष डी। तो चार शीर्ष हैं, कौन कौन से, ए, बी, सी और डी। फिर चौथा है अपने पास में क्या कि इसके अंदर जो है चतुर्भुज में कितने विकर्ण होने वाले हैं, तो इस चतुर्भुज में अपने पास में दो विकर्ण होने वाले हैं। कौन कौन से, एक तो देखो आपके पास में ये ए सी हो जाएगा और दूसरा आपके पास में जो है ये बी डी हो जाएगा। तो ए सी और बी डी, ये बात जो है अपने पास में चतुर्भुज के बारे में रहती है। इसके भुजाओं के बारे में, कोण के बारे में, शीर्ष के बारे में, विकर्ण के बारे में हमने सब चीजें देख ली है। अब अपन आगे बढ़ते हैं। अपने पास में जो अगला गुण होने वाला है इस चतुर्भुज का, वो अपने पास में ये है चतुर्भुज का कोण योग गुण। ये कुछ ऐसा ही साउंड कर रहा होगा जैसा आपने इससे पहले स्टडी किया है ना अपने पास में त्रिभुज का कोण योग गुण। वो क्या कहता है कि त्रिभुज में जो तीन कोण होते हैं उनका योग अपने पास में कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो उसी तरह हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि इस चतुर्भुज के अपने पास में जो चार कोण है उनका योग कितना होगा, 360 डिग्री होगा। कौन कौन से कोण है ये देख लीजिए, कोण ए, कोण बी, कोण सी और कोण डी है। ये चार कोण हैं, तो कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी प्लस कोण डी बराबर कितना हो जाएगा, 360 डिग्री। ये चीज अपने पास में रहती है। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो ये चीज अपने पास में हो गया त्रिभुज का, चतुर्भुज का कोण योग गुण। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक अपने पास में है वो है चतुर्भुज के प्रकार। अपने पास में चतुर्भुज जो है कई प्रकार का होता है, उसके बारे में अपन यहाँ पे स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखो अपन जो है किसके बारे में स्टडी करेंगे, समलंब के बारे में, ट्रपेजियम के बारे में। ये जो आपको फिगर दिख रहा है ये अपने पास में क्या है, समलंब है। समलंब में क्या होता है, आपके पास में जो दो भुजाएं दिखती हैं आपको वो समांतर होती हैं। ठीक है, दो आ, अपने पास में ए, एक युग्म जो है भुजाओं का वो समांतर हो जाता है, वो अपने पास में क्या कहलाता है, समलंब। इसके प्रॉपर्टीज, इसके जो गुण हैं उसके बारे में अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे सिर्फ एक बेसिक इंट्रो दे रहा हूँ। फिर नेक्स्ट अपने पास में जो है पतंग काइट हो जाता है, ये आपके पास में है, ये भी एक चार अपने पास में भुजाओं वाला आकृति होता है, चतुर्भुज है, ठीक है। इसके प्रॉपर्टीज भी अपन स्टडी करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास में अगला क्या है, समांतर चतुर्भुज यानी कि पैरेललोग्राम, ठीक है। फिगर आपको यहाँ पे देखने को मिल ही रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि अपने पास में रोम्बस यानी कि समचतुर्भुज, आयत और वर्ग जो है ये कैसे प्राप्त होते हैं। जरा गौर से सुनिएगा इस बात को कि अपने पास में जब एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ होता है, समांतर चतुर्भुज का हमें ये पता होता है इसकी सम्मुख भुजाएं जो है बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं जो है बराबर होती है लंबाई में। अगर इस समांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं बराबर कर दी जाए तो आपके पास में इस तरह की आकृति प्राप्त होगी जो कि क्या कहलाती है, समचतुर्भुज कहलाती है। फिर नेक्स्ट अपने पास में समांतर चतुर्भुज में एक कोण अगर 90 डिग्री कर दे, ठीक है, कोई सा भी इसमें चार कोण है अपने पास में, कोण ए बी सी और डी, इन चार कोण में से कोई सा भी एक कोण जो है वो किसके बराबर कर दे, अगर अपन 90 डिग्री के बराबर कर दें तो ऐसे में आप क्या देखोगे कि भाई सम्मुख कोण बराबर होते हैं, इसके अंदर ऑपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं, तो ये कोण भी 90, ये कोण भी 90, फिर इस कोण का और इस कोण का योग भी अस्सी, एक सौ अस्सी होता है क्योंकि ये समांतर भुजाएं हैं, तो ये भी 90, ये भी 90, यानी कि आप ये प्राप्त करोगे कि चारों कोण जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा। तो एक कोण हमने 90 किया था लेकिन उसके रिजल्ट में चारों कोण 90 डिग्री हो जाता है और एट द एंड हमें जो आकृति मिलती है वो अपने पास में क्या कहलाती है, आयत कहलाती है, ठीक है। तो ये हो गया। फिर नेक्स्ट अपन यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यहाँ पे अगर हमारे पास में ये समांतर चतुर्भुज दिया हुआ हो और उस समांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं भी बराबर कर दें और एक कोण 90 डिग्री कर दें, सभी भुजाएं बराबर कर दे और एक कोण 90 डिग्री कर दे, तो आपके पास में जो है ये कौन सी आकृति प्राप्त हो जाती है, ये आपके पास में वर्ग यानी कि स्क्वायर जो है वो प्राप्त हो जाएगा। इसकी सारी भुजाएं बराबर है और सारे कोण भी 90 डिग्री है। ये मोटा मोटा डिस्कशन अपने पास में रहता है इन चतुर्भुज का। एक बार कंप्लीट स्क्रीन यहाँ पे देख लीजिए। अब अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे अपन अब इनकी चतुर्भुज के जो गुण हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे एक एक करके। सबसे पहले अपने पास में क्या है, समलम यानी कि ट्रपेजियम। सम्मुख भुजाओं का एक युग्म जो है आपके पास में क्या होता है, समांतर होता है, उसे अपन कहते हैं क्या, समलम ट्रपेजियम, ठीक है, समलम ट्रपेजियम। अब हमारे पास में एक और होता है क्या, समद्विबाहु समलम, ठीक है। समद्विबाहु आपने त्रिभुज देखा होगा, तो समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है, दो भुजाएं बराबर होती है। उसी तरह से समद्विबाहु समलम, सम मतलब बराबर, द्वि मतलब दो, बाहु मतलब भुजाओं की बात कर रहा है, वो समलम जिसकी असमांतर भुजाएं, देखो ये वाली और ये वाली जो है आपके पास में समांतर भुजाएं हैं, तो ये वाली और ये वाली जो है असमांतर है, इन दोनों की बात कर रहा है अपने पास में। वो समलम जिसकी असमांतर भुजाएं बराबर लंबाई की हो वह समद्विबाहु समलम कहलाता है, ये अपने पास में बात है। फिर नेक्स्ट अपन प्रॉपर्टी किसके बारे में पढ़ेंगे, पतंग यानी कि काइट के बारे में पढ़ेंगे। मान लीजिए आपके पास में काइट जो है ये है आपके पास में ए बी सी और डी, ठीक है। आसन भुजाओं के दोनों युग्म जो है बराबर होते हैं अपने पास में। आसन भुजाओं के मतलब ये अगल बगल वाले जो होते हैं, ये वाला है और ये वाला बराबर होगा, ए डी और ए बी बराबर होगा, ये जो सी डी है और ये जो बी सी है ये बराबर होगा। विकर्ण एक दूसरे पर लंब होते हैं, इसके जो विकर्ण होने वाले हैं वो एक दूसरे पर लंब होंगे, यानी कि वो 90 डिग्री पे मिलेंगे एक दूसरे से। फिर नेक्स्ट है कोण बी बराबर कोण डी, तो ये जो पूरा का पूरा कोण बी है और ये जो पूरा का पूरा कोण डी है ये बराबर होगा, लेकिन कोण ए और कोण सी जो है ये बराबर नहीं होगा। यहाँ पे जो कोण है ना, कोण ए और यहाँ जो है कोण सी, वो बराबर नहीं है। एक विकर्ण दूसरे विकर्ण को समद्विभाजित करता है। तो यहाँ पे आप फिगर को ही देख के पता लगा पा रहे हो कि ये जो एसी वाला विकर्ण है इस विकर्ण बीडी को समद्विभाजित करेगा, यानी कि दो बराबर हिस्सों में तोड़ेगा। मान लीजिए ये मध्य बिंदु ओ है, तो ऐसे में बी ओ और ये जो ओ डी है ये आपके पास में बराबर हो जाएगा। तो ये अपने पास में किसकी प्रॉपर्टीज रहती हैं, ये अपने पास में पतंग काइट के गुण हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए स्क्रीन का, अब आगे बढ़ते हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट अपन आएंगे किसके बारे में, समांतर चतुर्भुज के बारे में आएंगे। पैरेललोग्राम अपने पास में क्या है, सम्मुख भुजाएं बराबर होती है। मान लीजिए आपके पास में ये है ए बी सी और डी, सम्मुख भुजाएं बराबर है, यानी कि ए बी और सी डी बराबर हो जाएगा, ए डी और बी सी जो है वो बराबर हो जाएगा। सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ये जो ए और सी है ये कोण बराबर होगा, कोण बी और कोण डी है ये बराबर होगा। विकर्ण बराबर नहीं होते हैं, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर नहीं होते हैं। विकर्ण कौन है, ए सी और बी डी, उनकी लंबाई बराबर नहीं है। विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं, लेकिन इसके जो आपके पास में विकर्ण है ना वो समद्विभाजित करेंगे। समद्विभाजित का मतलब है दो बराबर भागों में एक दूसरे को विभाजित करते हैं, ठीक है। ये मान लीजिए आपके पास में ए सी है और ये मान लीजिए आपके पास में बी डी है, ये मान लीजिए ओ है, मध्य, इसका मतलब प्रतिच्छेदी बिंदु। विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं, इसका मतलब ये कि ये जो ओ बी है और ये जो ओ डी है ये इक्वल होगा, ये जो ए ओ है और ये जो ओ सी है ये इक्वल होगा। तो ये हमने किसके प्रॉपर्टी पढ़े हैं, ये हमने समांतर चतुर्भुज के बारे में पढ़ा। अब समांतर चतुर्भुज में हमने क्या करेंगे, अगर समांतर चतुर्भुज में हम सभी भुजाएं बराबर कर देंगे तो आपके पास में क्या प्राप्त हो जाएगा, सम चतुर्भुज प्राप्त हो जाएगा। उसकी प्रॉपर्टी देख लेते हैं। चारों भुजाएं बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, विकर्ण बराबर यहाँ पर भी नहीं होते हैं, विकर्ण परस्पर 90 डिग्री पे समद्विभाजित करते हैं। तो मान लीजिए इसका विकर्ण अपने पास में ये दो है, ठीक है, और ये इस बिंदु में मिल रहे हैं, तो ये परस्पर समद्विभाजित करते हैं लेकिन 90 डिग्री पे, यानी कि ये मान लीजिए ए है, ये मान लीजिए बी है, ये सी है, ये डी है, ये ओ है। तो ऐसे में ए ओ और ये जो ओ सी है ये इक्वल होगा, ओ बी और ओ डी जो है वो इक्वल होगा, और ये सारे जो है 90 डिग्री पे एक दूसरे को मिलेंगे। ये बात अपने पास में कहना चाह रहा है, ठीक है। तो एक कंप्लीट लुक देख लीजिए यहाँ पे। अब अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रॉपर्टी अपन किसके बारे में पढ़ेंगे, आयत के बारे में। हमने क्या देखा, समांतर चतुर्भुज में एक कोण 90 डिग्री कर दिया जाए तो हमें आयत मिल जाएगा, रेक्टेंगल। इसकी प्रॉपर्टी क्या है, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, सभी कोण 90 डिग्री के बराबर आपके पास में होते हैं। ये वाले दिख रहे होंगे, ये वाला कोण, ये वाला कोण, ये वाला कोण और ये वाला कोण सब 90 डिग्री है। दोनों विकर्ण बराबर हैं, विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपने पास में। इसके जो विकर्ण हैं ये और ये ये एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी कि एक दूसरे को बराबर बराबर हिस्सों में बांटते हैं, यानी कि AO और OC इक्वल हो जाएगा आपके पास में, और ये जो OB है और ये जो OD है ये भी इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये अपन डिस्कस कर ही चुके हैं। नेक्स्ट अपन आते हैं किस पे, अगले पे, स्क्वायर यानी कि वर्ग के बारे में। कैसे हमें प्राप्त होता है, समांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं बराबर कर दे और एक कोण 90 डिग्री कर देंगे तो वर्ग हमें प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो सभी भुजाएं बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, सभी कोण 90 डिग्री के बराबर होते हैं, दोनों विकर्ण बराबर है। अब यहाँ पे खास बात देखिए, मान लीजिए आपके पास में ये ए बी सी डी है, जरूरी नहीं है आप ए बी सी डी नाम रखें, आप इसका पी क्यू आर एस रख सकते हैं, डब्ल्यू एक्स वाई जेड भी रख सकते हैं, ठीक है। दोनों विकर्ण बराबर है, यानी कि ये जो ए सी है और ये जो बी डी है ये आपके पास में पूरा जो है बराबर हो जाएगा, ए सी बराबर बी डी। फिर विकर्ण परस्पर 90 डिग्री पर समद्विभाजित करते हैं, समद्विभाजित भी करते हैं और 90 डिग्री पे मिलते हैं। मान लीजिए कि ये आपके पास में O है तो ए ओ इक्वल होगा ओ सी के, और ये जो ओ बी है ये इक्वल होगा इस ओ डी के, और ये किस कितने कोण पे मिलेंगे, सारे एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पे मिल रहे हैं। तो ये अपने पास में जो है प्रॉपर्टीज या गुण हो जाते हैं किसके, वर्ग के यानी कि स्क्वायर के। I hope यहाँ तक की बात समझ में आओगी। अब अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे अब अब हम आते हैं प्रमेय 8.1 पे। कुछ प्रमेय अपन को यहाँ पे जरूरी जो है वो पढ़नी रहेंगी और फिर अपन प्रश्नावली 8.1 को करने के लिए पूरी तरह तैयार रहेंगे। सबसे पहले वाली प्रमेय देखिए क्या लिखा है, किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण, मान लीजिए अपने पास में समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी और इसका एक विकर्ण आपके पास में क्या है, ए सी है, उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित कर देता है, ठीक है। तो ये विकर्ण जो है आपके पास में दो त्रिभुज दिख रहे होंगे, कौन कौन से दिख रहे हैं आपको, एक तो देखो ये ऊपर वाला हो जाएगा ए सी डी, और दूसरा जो त्रिभुज है आपके पास में नीचे वाला हो जाएगा ए बी सी। तो ये दोनों त्रिभुज जो है आपके पास में क्या है, सर्वांगसम हो जाते हैं, इस सी बात कह रहा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट अपन आगे आते हैं प्रमेय 8.2, वो क्या कहता है, एक समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, यानी कि ये जो ए बी है और ये जो सी डी है ये बराबर होगा, ये जो ए डी है और ये जो बी सी है ये बराबर होगा। हम ये प्रॉपर्टी ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं तो कुछ खास बात नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अपने पास में क्या है, एक समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि कोण ए जो है कोण सी के बराबर होगा, कोण बी जो है कोण डी के बराबर होगा। हो गया डिस्कशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा है अपने पास में, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ठीक है, ये भी अपन पढ़ चुके हैं। ये आपके पास में ए सी है, ये आपके पास में बी डी है, एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं, यानी कि ए ओ बराबर होगा ओ सी के और ये जो ओ बी है ये बराबर होगा ओ डी के, बस इतना ही है। नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं, प्रमेय 8.3 क्या कहता है। अब देखो अभी तक हमने क्या स्टडी करा, हमने जो है समांतर चतुर्भुज के जो गुण थे वो वाली प्रमेय स्टडी करी है। अब हमारे पास में जो है अगला क्या हो जाएगा कि अगर आपके पास में कोई चतुर्भुज दिया हुआ है, उस चतुर्भुज को आप समांतर चतुर्भुज कैसे सिद्ध करोगे उसके लिए प्रमेय है, और वो अपने पास में क्या है जरा उसको अपन डिस्कस करते हैं। देखेंगे यहाँ पे मतलब बात यह है ना कि अगर कोई ये चतुर्भुज दिया हुआ है और आप इसको बोलोगे ये समांतर चतुर्भुज है, बस वो समांतर चतुर्भुज जैसा फिगर बनाने से काम नहीं चलेगा। वहां पे आपके पास में कुछ कंडीशंस होती हैं, अगर वो पूरी हो रही हो तो आप कहोगे कि दिया हुआ चतुर्भुज जो है समांतर चतुर्भुज है। अब वो कंडीशंस वो अपने पास में क्या है डिस्कस करते हैं। यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर हो, मान लीजिए आपके पास में ये एक चतुर्भुज एबीसीडी देर का है और यहाँ पे हम किसी तरह ये यहाँ पे हो कि ए बी जो है वो बराबर है सी डी के, और साथ में ये भी हो कि ये जो ए डी है ये बराबर है बी सी के, ये चतुर्भुज था, इस चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर दिया हुआ है, तो वह एक समांतर चतुर्भुज होगा। तब हम कह सकते हैं कि अतः ए बी सी डी आपके पास में क्या है, समांतर चतुर्भुज है। ये बात आप यहाँ पे पूरी कह देंगे, ठीक है। अब ये तो एक कंडीशन हुई। अब अपने हमारे पास में इसी तरह से हमें कुछ और कंडीशंस जो है उनको भी पढ़ना रहेगा। क्या है अपने पास में प्रमेय 8.5, यदि एक चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर हो, सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर हो, यानी कि कोण ए, ये सिर्फ एक चतुर्भुज दे रखा आपको, इसमें आपको दिख रहा है कि भाई कोण ए और कोण सी बराबर है, ठीक है, और आपको ये भी दिख रहा है कि ये कोण डी और ये कोण बी बराबर है। यदि एक चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर हो तो वह एक समांतर चतुर्भुज होता है, ठीक है। यदि कोण ए बराबर कोण सी, कोण बी बराबर कोण डी, अतः आप यहाँ पे क्या बोलोगे, ए बी सी डी हमारे पास में एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। बस इतनी सी बात अपने पास में रहती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, प्रमेय 8.7, यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करें, ठीक है, चतुर्भुज के विकर्ण की बात कर रहे हैं और वो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, समद्विभाजित कर रहे हैं। देखेंगे जरा यहाँ पे, ये मान लीजिए आपके पास में विकर्ण है, ठीक है, ये अपने पास में हो चुका है, और मान लीजिए ये दोनों विकर्ण जो है किस बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ओ पे। यदि एक चतुर्भुज ए बी सी डी एक चतुर्भुज है कि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करे, यानी कि ये ए ओ बराबर ओ सी हो, ए ओ बराबर ओ सी अपन कह सकते हैं, है ना। हमने मान लो क्वेश्चन ने दे रखा है कि ए ओ की लंबाई दो सेंटीमीटर है, ओ सी की भी दो सेंटीमीटर है, ओ बी और ओ डी भी बराबर हो आपके पास में, मान लीजिए क्वेश्चन ने दे रखा है ये तीन तीन सेंटीमीटर है या कुछ इस तरह से मिल जाए कि ये बराबर है, ठीक है, तो वह एक समांतर चतुर्भुज है। तो आप क्या बोलोगे, अतः ए बी सी डी अपने पास में क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। ये लीजिए, इस तरह से आपके पास में जो है यहाँ पे क्वेश्चन सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने पास में। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, कोई चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज होता है यदि उसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर हो और समांतर हो। ये चतुर्भुज जो है समांतर चतुर्भुज कहलाएगा अगर सम्मुख भुजाओं का एक युग्म, मान लो ए बी जो है वो बराबर देर का है सी डी के और ए बी जो है वो समांतर देर का है सी डी के, तो ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। ये तो हुई एक बात। दूसरी बात आपके पास में यहाँ पे अगर कह दें, ठीक है, ये तो एक बात हुई।
दूसरी बात आपके पास में यहाँ पे अगर कहते हैं क्या कि ये तो ए बी और सी डी के लिए हुआ, अगर कहा दिया जाए कि ए डी बराबर है बी सी के और ये जो ए डी है ये समांतर है बी सी के, तो आपके पास में हो गई ना, यदि उसकी समभुजाओं का एक युग्म बराबर और समांतर हो तो हम फिर से क्या बोलेंगे, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। तो इस तरह से जो है आपके पास में ये क्वेश्चन जो है यहाँ पे प्रूफ हो जाएगा, मतलब हम कह देंगे कि समांतर चतुर्भुज है, ये बात अपने पास में हो जाएगी, ठीक है। अब ये अपने पास में क्या हो जाता है, कंक्लूजन्स हो जाते हैं। अभी तक अपन ने जो जो चीज़ें पढ़ी हैं उन सब के बारे में अपन ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है एक शॉर्ट फॉर्म में। क्या एक चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज होगा यदि सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म समांतर हो, या फिर सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म बराबर हो, या फिर सम्मुख कोणों के दोनों युग्म बराबर हो, या फिर विकर्ण परस्पर समद्विभाजित होते हो, या फिर सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर तथा समांतर हो। तो किसी भी चतुर्भुज में अगर इनमें से कोई सी भी एक चीज लग जाती है तो अतः आप क्या बोलोगे, दिया हुआ चतुर्भुज क्या है, एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा, ठीक है। ये मोटा मोटा अपने पास में जो है डिस्कशन यहाँ पे रहेगा। I hope यहाँ तक की बात आपको क्लियर होगी, इसमें कोई डाउट भी नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन, अब हम शुरू करेंगे प्रश्नावली-8.1 के प्रश्न से। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन आएंगे किस पे, प्रश्न नंबर एक पे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन अपने पास में, कुछ खास डिफिकल्ट नहीं है। क्या लिखा है, एक चतुर्भुज के कोण तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह के में है, ठीक है। तो मान लीजिए सबसे पहले क्या करिए, एक छोटा सा डायग्राम बना लीजिए। डायग्राम बनाने से क्या होता है कि आप थोड़ा सा फील कर पाते हैं कि डायग्राम में क्या चल रहा है, अपने पास में सिचुएशन क्या है। तो मान लीजिए आपके पास में ये चतुर्भुज हो जाएगा ए बी सी डी, इसके कोण इस अनुपात में दे रखे हैं। अब हम अनुपात को खोलना जानते हैं, उसके साथ में हम कोई है ना चढ़ लगा देंगे तो आपके पास में क्या हो जाएगा, कोण तीन एक्स हो जाएगा, फिर उसके बाद में आपके पास में पाँच एक्स हो जाएगा, फिर आपके पास में नौ एक्स हो जाएगा, फिर आपके पास में तेरह एक्स हो जाएगा। तो मान लीजिए ये चार कोण हो गए, ठीक है। इस चतुर्भुज के सभी कोण जो है वो ज्ञात करने रहेंगे। कैसे करें, मान लीजिए आपके पास में कोण ए जो है वो तीन एक्स है, मान लीजिए कोण बी जो है वो पाँच एक्स है, मान लीजिए कोण सी जो है वो नौ एक्स है और कोण डी जो है वो तेरह एक्स है। अब आप यहाँ पे क्या कहेंगे कि चतुर्भुज ए बी सी डी में कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी प्लस कोण डी बराबर होगा किसके, 360 डिग्री के। हमने OneShot शुरू करने के लिए सबसे पहले यही बात पढ़ी थी कि चतुर्भुज का कोण योग गुण, कि उसके चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है। अब कोण ए कितना है आपके पास में, तीन एक्स है, कोण बी कितना है आपके पास में, पाँच एक्स है, कोण सी कितना है आपके पास में, नौ एक्स है, कोण डी कितना है आपके पास में, तेरह एक्स है, और ओवरऑल किसके बराबर है, 360 के। अब यहाँ पे आप इन सबको जोड़ लीजिए तो देखो क्या हो जाएगा अपने पास में, तेरह और नौ हो जाएगा बाईस, बाईस के अंदर आप पाँच जोड़ोगे सत्ताईस, सत्ताईस और तीन कितना हो जाएगा तीस है एक्स, जो कि बराबर है किसके, 360 के। जीरो से जीरो कट जाएगा और तीन से भाग लगाओगे जब छत्तीस में तो आपके पास में क्या प्राप्त हो जाएगा, बारह। तो ये तो x का वैल्यू आपको जो है प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन ने तो हमें क्या बोला है, चारों कोण निकालने रहेंगे, चारों कोण निकालने हैं, इसका मतलब ये कि कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी का वैल्यू निकालना है। कोण ए जो है वो किसके बराबर है, तीन एक्स के बराबर है, तो तीन गुणा बारह यानी कि क्या आ जाएगा, छत्तीस डिग्री। कोण बी आपको निकालना रहेगा, वो कितना है, पाँच एक्स, यानी कि पाँच गुणा बारह यानी कि साठ डिग्री। फिर है आपके पास में कोण सी, यानी कि वो कितना हो जाएगा, नौ एक्स हो जाएगा, तो नौ गुणा बारह यानी कि 108 डिग्री जो है आपके पास में आ जाएगा। और फिर क्या है, कोण डी है जो कि कितना है आपके पास में तेरह एक्स, तो तेरह गुणा बारह वो आपके पास में आ जाएगा एक सौ छप्पन डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से एक सौ छप्पन डिग्री आपको प्राप्त हो जाएगा। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पे, वो अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर दो, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। अब देखो क्वेश्चन में दो बातें हो गई, कह रहा है आपके पास में कि मान लीजिए एक समांतर चतुर्भुज है कुछ इस तरह से, एक बार मैं रफ डायग्राम बना रहा हूँ, है ना, ए बी सी डी अपन मान लेते हैं। यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो और इसके जो है विकर्ण आपको क्या दे रखे हैं, बराबर दे रखे हैं, तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। तो हमें क्या दर्शाना है कि ए बी सी डी आपके पास में फाइनली क्या है, एक आयत है। अब आयत दर्शाना है तो अब आयत का जो फिगर है आपके पास में वो कुछ इस तरह का हो जाता है। तो ऐसे में थोड़ा सा कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि आप सिंपल एक आयत ही बना लो, ठीक है, या फिर आप चाहो तो समांतर चतुर्भुज लेके रख लो और फिर अपन उसको प्रूफ कर देंगे। अब वो कैसा है बस एक बार ले लो, ठीक है, कंफ्यूजन मत क्रिएट करना यहाँ पे, आपको सिद्ध क्या करना है, एक आयत सिद्ध करना है। तो आप यहाँ पे क्या करो, एक समांतर चतुर्भुज ही ले लो और फिर अपन इसको करने की कोशिश करते हैं। देखो डायग्राम सिर्फ अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, असलियत में ये थोड़ा है, डायग्राम तो सिर्फ अपनी समझ के लिए और कुछ खास नहीं है। चलिए यहाँ पे करने की कोशिश करते हैं। दिया है, सिद्ध करना है, उत्पत्ति उपपत्ति आपको सबसे पहले लिखना रहेगा अपने पास में। दिया क्या है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी, तो ये लीजिए अपने पास में हो चुका है। यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो, अब इसके विकर्ण बराबर है यानी कि ए सी और बी डी जो है वो आपको बराबर दे रखे हैं, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ए सी बराबर है अपने पास में क्या, बी डी के। तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। सिद्ध क्या करना है, ए बी सी डी आयत है, ठीक है। अब कैसे करेंगे, तो हमने जो डिस्कशन किया था ना कि अगर आपके पास में एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ हो उसको अपन आयत कैसे सिद्ध करेंगे। समांतर चतुर्भुज का अगर एक कोण भी 90 डिग्री हो गया तो ऐसे में आपके पास में वो फिगर क्या हो जाएगा, आयत हो जाएगा। ये अपन ने पढ़ा था। तो मेरा प्लान भी यही है कि अपने पास में ये जो समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी दे रखा है, इसके कोई से भी एक कोण को अगर 90 डिग्री कर दिया जाए तो अपना काम बन जाएगा, ठीक है। अब वो कैसे करें, तो ज़रा यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो है आपको बेसिकली दो त्रिभुज देखने को मिलने वाले हैं। कौन कौन से, यहाँ पे देखेंगे, एक तो हो जाएगा डी ए बी, ठीक है, और आपके पास में एक और त्रिभुज हो जाएगा जो कि कौन सा है, ए बी सी, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे डी ए बी ये रहा आपके पास में, ए बी सी ये रहा। अब यहाँ पे आप देखेंगे हमें, मेरा प्लान क्या है, मेरा प्लान ये है कि इन दोनों त्रिभुज को मैं क्या कर दूंगा, सर्वांगसम सिद्ध कर दूंगा, ठीक है। सर्वांगसम का अपन पहले पढ़ के आ चुके हैं। सर्वांगसम सिद्ध करने के बाद में अपन देखते हैं क्या कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे अपने पास में, त्रिभुज डी ए बी तथा त्रिभुज डी ए बी तथा त्रिभुज सी बी ए में, सी बी ए में सबसे पहली बात आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि ए बी जो है वो अपने पास में किसके बराबर हो जाएगा, ए बी के। क्यों? क्योंकि उभयनिष्ठ है, दोनों त्रिभुज में आपके पास में मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप लिख देंगे उभयनिष्ठ। फिर नेक्स्ट आप क्या बोलेंगे कि ए डी जो है वो बराबर है अपने पास में बी सी के। इसका कारण क्या हो जाएगा कि ए डी और बी सी जो है अपने पास में सम्मुख भुजाएं हैं समांतर चतुर्भुज की और वो बराबर होती हैं, तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि ए डी जो है वो अपने पास में बराबर है बी सी के, ये कारण हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपके पास में क्या है, ये जो बी डी है और ये जो ए सी है ये बराबर है। अब इसका कारण अपने पास में क्या है, क्वेश्चन में दिया हुआ है ना ए सी बराबर बी डी, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, बी डी बराबर ए सी, और इसका कारण क्या हो जाएगा, दिया है। अतः आप यहाँ पे फाइनली फिर क्या कह देंगे कि त्रिभुज डी ए बी जो है अपने पास में वो सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज सी बी ए के। कौन सी सर्वांगसमता नियम से, एस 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 सर्वांगसमता नियम से आपके पास में ये हो जाएगा। ठीक है, अब जैसे ही अपन ने सर्वांगसम बोला तो अपन को पता है कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भाग बराबर होते हैं, तो ऐसे में त्रिभुज डी ए बी में और त्रिभुज सी बी ए में जो बिंदु ए पर कोण होगा और यहाँ पे जो बिंदु बी पर कोण होगा वो दोनों आपस में बराबर होंगे। तो यहाँ पे ए पर कोण यानी कि ये वाला कोण एक और बी पर कोण यानी कि ये वाला यानी कि कोण दो, वो दोनों बराबर हो जाएंगे। तो आप क्या बोलोगे, कोण एक जो है वो बराबर है किसके, कोण दो के, और इसका कारण क्या हो जाएगा अपने पास में सीपीसीटी सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भाग बराबर होते हैं। अब जरा यहाँ पे गौर से देखिएगा कि कोण एक और कोण दो असल में अपने पास में कौन से हैं। कोण एक और कोण दो असल में अपने पास में इस फिगर में ये वाला है, ये पूरा जो आपको दिख रहा है ये कोण एक है और ये पूरा आपको जो दिख रहा है ये क्या है, कोण दो है। ठीक है, ये कोण एक है और ये वाला आपके पास में कोण दो है। अब यहाँ पे देखो कि एडी जो है अपने पास में बीसी के समांतर है, चूंकि एडी जो है वो समांतर है बीसी के तथा एबी जो है वो आपके पास में तिर्यक रेखा है, तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, कोण एक और कोण दो जो है अपने पास में सह कोण, सह कोण हो जाएंगे, को इंटीरियर एंगल्स, और उनका योग जो है वो किसके बराबर होता है, 180 डिग्री के। तो कोण एक प्लस कोण दो बराबर कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। इसका कारण है सह है अंत्य कोण। अब कोण एक और कोण दो किसके बराबर है, एक दूसरे के बराबर है, तो यहाँ पे आप क्या करिए, कोण एक तो ऐसा कैसा रहने दो, कोण दो की जगह कोण एक लिख देंगे बराबर 180 डिग्री। तो दो गुणा कोण एक बराबर है किसके, 180 के, तो कोण एक का वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास में, 90 डिग्री। अब कोण एक 90 डिग्री हो चुका है, इसका मतलब ये कि कोण एक का मतलब क्या है कि ये जो एबीसीडी समांतर चतुर्भुज है इसका एक कोण 90 डिग्री सिद्ध हो चुका है। तो हमने यही तो पढ़ा था कि अगर किसी समांतर चतुर्भुज को आयत सिद्ध करना है तो हमें क्या करना होगा, उसका कोई सा भी एक कोण 90 डिग्री कर देना है। तो यहाँ पे हमने इसका कोण ए जो है वो 90 डिग्री कर दिया है। अतः तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, चूंकि समांतर चतुर्भुज एबीसीडी का एक कोण 90 डिग्री है, अतः एबीसीडी एक आयत है। हो गया प्रूफ। बस ये स्टेटमेंट लिख देना, आपका यहाँ पे क्वेश्चन जो है ये पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए। अब अपन आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट अपन आते हैं किस पे, प्रश्न नंबर छह पे। वो अपने पास में क्या लिखा है जरा समझने की कोशिश करते हैं। समांतर चतुर्भुज ABCD का विकर्ण AC, ये मान लीजिए ये समांतर चतुर्भुज है ABCD, उसका विकर्ण AC कोण ए को समद्विभाजित करता है। कोण ए को समद्विभाजित करता है मतलब दो बराबर हिस्सों में बांटता है, यानी कि कोण एक और कोण दो जो है वो बराबर होंगे। तो दिया है मैं आप लिख लोगे समांतर चतुर्भुज ABCD कोण एक बराबर कोण दो, दर्शाइए। अब देखो हमें क्या क्या प्रूव करना है। पहला, ये कोण सी को भी समद्विभाजित करता है। अपन को ये सिद्ध करना है कि ये जो AC है ना, ये कोण सी को भी समद्विभाजित करेगा। इसका मतलब ये कि ये वाला कोण और ये वाला कोण जो है आपस में बराबर है। मान लीजिए ये कोण तीन है और ये मान लीजिए कोण चार है, तो कोण तीन और चार को हमें बराबर सिद्ध करना रहेगा ये अपने पास में। तो सिद्ध करना है में आप ये लिख लोगे। इसके लिए अपन ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि कोण तीन बराबर कोण चार सिद्ध करना है, ठीक है। यहाँ पे जगह कम पड़ती इसलिए मैंने लिखा, आपको तो लिखना रहेगा। फिर है ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, ये अपन को सिद्ध करना रहेगा। तो समचतुर्भुज में तो अपन बाद में आएंगे, पहले अपन कोण तीन और चार को बराबर सिद्ध करने का कार्यक्रम करते हैं। कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, हम जो है कुछ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट का प्रयोग करने वाले हैं। कौन सा, यहाँ पे देखो आपको दिख रहा है कि अपने पास में ये डीसी है और ये आपको दिख रहा है अपने पास में क्या है, ए बी है। तो ये ए बी जो है इस डीसी के समांतर है और ये जो है आपके पास में क्या हो जाएगा, तिर्यक रेखा हो जाएगा। तो तिर्यक रेखा हो गया तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, कोण एक और ये जो कोण चार है ये आपस में बराबर होंगे। इसका कारण क्या हो जाएगा अपने पास में, एकांतर अंतः कोण है ना। तो आप ये चीज बताओगे, आप कहोगे चूंकि अपने पास में ए बी जो है वो समांतर है सी डी के। क्यों समांतर है, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है ना, तो सम्मुख भुजाएं समांतर होती है, ठीक है। तथा तिर्यक कौन है आपके पास में, ए सी तिर्यक रेखा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, कोण एक जो है वो बराबर है किसके, कोण चार के। ये मान लीजिए क्या हो चुका है समीकरण नंबर एक। और इसका कारण जरूर बताना रहेगा यहाँ पे आपको, किस कारण से, एकांतर अंतः कोण आप यहाँ पे लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे आप बोलोगे इसी तरह हमें एक चीज और देखने को मिलेगी, ठीक है। एक चीज हमें और क्या देखने को मिलेगी, अब जैसे मैं ये पिंक वाला जो एक बार इसको मिटा देता हूँ ताकि आपको देखने को मिले चीजें। ऑलराइट, आप यहाँ पे देखिए अपने पास में कि ये जो ए डी है और ये जो सी बी है या बी सी कह लीजिए, ये अपने पास में दोनों क्या है, समांतर है। सम्मुख भुजाएं जो है समांतर चतुर्भुज की समांतर होती हैं। फिर इनके बीच में जो विकर्ण है आपके पास में वो क्या है, ए सी है। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे अपने पास में, ये जो कोण दो है और ये जो कोण तीन है, ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, एकांतर अंतः कोण। तो आप बोलोगे इसी तरह ए डी जो है वो समांतर है अपने पास में किसके, बी सी के, तथा ए सी जो है वो आपके पास में क्या हो जाएगा, तिर्यक हो जाएगा, ठीक है। ए सी जो है वो तिर्यक रेखा है। अतः है आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि कोण दो जो है वो बराबर है किसके, कोण तीन के। और इसमें कारण बताने की जरूरत नहीं क्योंकि हमने यहाँ पे लिख दिया था इसी तरह, और एकांतर अंत कोण ही हो जाएगा, ये समीकरण नंबर दो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक की बात अपने पास में हो गई। अब अपन आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए, हमें तो क्या सिद्ध करना है कि कोण तीन और कोण चार बराबर है, कैसे करेंगे। आप यहाँ पे देखिए, चूंकि अपने पास में कोण एक जो है वो बराबर है कोण दो के, इसका कारण क्या है, दिया हुआ है ना क्वेश्चन में। अब कोण एक जो है वो किसके बराबर है, कोण चार के, तो यहाँ पे लिखेंगे। और कोण दो जो है वो किसके बराबर है, कोण तीन के, अभी अभी हमने सिद्ध कर दिया है, तो आप यहाँ पे लिखोगे समीकरण एक तथा दो से हम ये चीज कह सकते हैं। तो यही तो अपन को सिद्ध करना था कि कोण तीन जो है वो बराबर है किसके, कोण चार के, यानी कि हमने ये सिद्ध कर दिया है कि एसी जो है कोण सी को भी समद्विभाजित करता है, कोण तीन और कोण चार बराबर हो गया ना, तो समद्विभाजित ही करता है। तो यहाँ पे आप ये स्टेटमेंट लिख देंगे, एसी जो है कोण सी को भी समद्विभाजित करता है, ठीक है, ये स्टेटमेंट लिख दीजिएगा और आपका पहला पार्ट जो है यहाँ पे पूरा हो जाता है। अब हम आते हैं इसके सेकेंड पार्ट पे, ठीक है। सेकेंड पार्ट अपने पास में क्या है, ए बी सी डी एक सम चतुर्भुज है, ये अपन को सिद्ध करना रहेगा। कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखो हमने क्या पढ़ा, हमने क्या पढ़ा था कि अगर समांतर चतुर्भुज के सभी भुजाएं बराबर कर दें तो आपके पास में क्या हो जाएगा, वो एक सम चतुर्भुज हो जाएगा, सभी भुजाएं बराबर हो। अब देखो समांतर चतुर्भुज है तो सम्मुख भुजाएं तो पहले से ही बराबर हैं, ठीक है, ए बी सी डी बराबर है, ए डी और ये जो बी सी है ये पहले से ही बराबर है, पर सारी भुजाएं बराबर नहीं है। उसके लिए अपन क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे अपने पास में जो है सबसे पहले एक ट्राइंगल में देखो आप यहाँ पे, ठीक है, ट्राइंगल अपने पास में कौन सा वाला होगा, ये वाला, ठीक है। ये मान लीजिए आपके पास में ए हो जाएगा, ये आपके पास में सी हो जाएगा और ये आपके पास में जो है डी हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ चीजें देखो आप, ये वाला जो कोण है आपके पास में ये क्या है, कोण चार है, और ये वाला जो है आपके पास में ये क्या हो जाएगा, कोण दो हो जाएगा, ठीक है। इतना अपन को दिखाई दे रहा है, है ना, त्रिभुज एडीसी के अंदर। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखना जरा, चूंकि अपने पास में कोण दो जो था वो किसके बराबर था, कोण दो जो है वो कोण तीन के बराबर था, समीकरण नंबर दो में हमने सिद्ध किया था। और कोण तीन जो है किसके बराबर आ चुका है, कोण चार के, ये भी अपन ने सिद्ध करा है। तो आप क्या बोलोगे, कोण दो जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, कोण चार के, ठीक है। फिर अब आप यहाँ पे देखो अपने पास में इस त्रिभुज एडीसी में हमने ये पढ़ा था कि किसी त्रिभुज में बराबर कोणों के जो सम्मुख भुजाएं होती हैं उनकी लंबाई बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे कोण चार के सामने वाली भुजा कौन सी है, एडी, कोण दो के सामने वाली भुजा कौन सी है, सी डी। तो आप यहाँ पे बोलोगे कि एडी जो है अपने पास में वो किसके बराबर हो जाएगा, सी डी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज अपने पास में आ गई है, एडी बराबर सी डी है। फिगर को मत देखो, फिगर सिर्फ समझाने के लिए बनाया था, ठीक है। एडी बराबर सी डी आ चुका है। अब जरा यहाँ पे देखना, अब जरा गौर से देखना, चूंकि ये एक समांतर चतुर्भुज है तो ए बी जो है वो किसके बराबर था, सी डी के, ठीक बात है, ए बी बराबर था सी डी के। अभी अभी हमने सिद्ध करा है कि सी डी किसके बराबर है, ए डी के, और AD जो है वो किसके बराबर होता है, BC के, क्योंकि ये एक समांतर चतुर्भुज है। तो ऐसे में आपने यहाँ पे क्या बोला कि AB बराबर CD बराबर AD बराबर BC, यानी कि चारों भुजाएं जो हैं इस समांतर चतुर्भुज की बराबर हैं, अतः ABCD आपके पास में क्या हो जाएगा, एक समा एक सम चतुर्भुज हो जाएगा। यही तो कंडीशन अपन ने पढ़ी थी और कुछ पढ़ी नहीं थी, ठीक है। तो इसके साथ जो है आपके पास में यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन जो है पूरा हो चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला अपने पास में क्या है, तो ये प्रश्न नंबर छह अपने पास में हो चुका है। एक बार कंप्लीट लुक आप यहाँ पे देख लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ, स्टेटमेंट जरूर है यहाँ पे, अब आप लिख लीजिएगा। ऑल राइट, अब हम आते हैं अगला प्रश्न नंबर आठ पे अपने पास में, वो क्या है, ABCD एक आयत है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करिए, एक फिगर बना लीजिए ताकि अपन थोड़ा सा जो है इसको समझ सकें क्या लिखा है। ABCD एक आयत है जिसमें विकर्ण AC दोनों कोणों A और C को समद्विभाजित करता है, ठीक है। विकर्ण AC ये रहा आपके पास में, वो कोणों A और C को समद्विभाजित करता है, मतलब दो बराबर हिस्सों में बांटता है, यानी कि ये वाला कोण एक और ये वाला कोण दो जो है ये बराबर होगा। तो दिया है मैं लिख लीजिए, कोण एक बराबर है कोण दो के। फिर नेक्स्ट कोण सी को भी तो करता है, तो यानी कि ये वाला कोण और ये वाला कोण जो है बराबर हो जाएगा, यानी कि कोण तीन जो है अपने पास में वो क्या हो जाएगा, कोण चार के बराबर हो जाएगा, ठीक है। दर्शाइए, अब हमें क्या दर्शाना है, ABCD जो है एक वर्ग है, वो आपको दर्शा देना है, और दूसरा जो है वो अपन बाद में देखेंगे, ठीक है। अब इसको कैसे प्रूफ करें, सिद्ध करना है मैं, आप यहाँ पे पहला और दूसरा वाला लिख लीजिएगा, थोड़ी जगह की कमी के होते हुए मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है। अब अपन उपपत्ति पे आते हैं, ठीक है। इसको कैसे प्रूफ करेंगे, आप यहाँ पे देखो कि समांतर चतुर्भुज होता है, समांतर चतुर्भुज के अगर सारी भुजाएं बराबर कर दे तो समचतुर्भुज बन जाता है, सारे कोण अगर 90 डिग्री कर दे तो वो आपके पास में आयत बन जाता है, ठीक है। अब हमें तो क्या लेके आना है, वर्ग लेके आना है। वर्ग कब आता है, जब समांतर चतुर्भुज के सभी कोण 90 डिग्री कर दिए जाए और सभी भुजाएं बराबर कर दी जाए तो वो एक आपके पास में वर्ग बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे अपने पास में ये एक आयत है, मतलब कि सारी भुजाएं, सारे कोण जो है वो तो 90 डिग्री दिए हुए हैं, हमें तो बस क्या सिद्ध करना है कि सारी भुजाएं बराबर हैं, तो हम आराम से कह देंगे कि ये आपके पास में वर्ग है। तो सारी भुजाओं को बराबर करने के लिए अपन यहाँ पे क्या करने वाले हैं वो देखेंगे, ठीक है। अगर थोड़ा देखोगे तो पिछले वाले क्वेश्चन में जो किया था अपन वैसा ही कुछ कॉन्सेप्ट लगाने वाले हैं। कैसे, जरा यहाँ देखिए, आप यहाँ पे जरा गौर से देखिएगा कि अपने पास में एक त्रिभुज आपको ये दिखेगा कि CD जो है वो किसके समांतर है आपके पास में, AB के समांतर है, और ये जो AC है आपके पास में क्या हो जाएगा, विकर्ण हो जाएगा, ठीक है। AB समांतर है CD के, क्योंकि ये क्या है, आयत है ना। तो आप यहाँ पे बोलोगे चूंकि अपने पास में AB जो है वो समांतर है CD के, तथा AC जो है आपके पास में क्या हो जाएगा, तिर्यक हो जाएगा, ठीक है, तिर्यक है। तो आप क्या बोल सकते हो, ये जो कोण एक है और ये जो कोण चार है ये अपने पास में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। इसका कारण क्या है, एकांतर है, अंत है कोण, ठीक है। ये आ चुका है अपने पास में कोण एक बराबर कोण चार। अब देखना जरा यहाँ पे, चूंकि अपने पास में कोण दो जो है किसके बराबर दे रखा है, कोण एक के, ठीक है। तो कोण एक की जगह क्या लिख सकते हो आप यहाँ पे, कोण दो।
एक की जगह क्या लिख सकते हो, कोण दो, और बराबर आपके पास में क्या है, कोण चार, ये आ जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है अपने पास में। अब जरा यहाँ पे देखिएगा, आपके पास में जो है एक त्रिभुज देखने को मिलेगा, कौन सा वाला, ए सी डी। तो ये देखेंगे ए सी और डी, इसके अंदर आपके पास में ये जो है कोण चार हो जाएगा और ये वाला जो है क्या हो जाएगा, कोण दो हो जाएगा। अब कोण दो और कोण चार हम चार बराबर सिद्ध कर चुके हैं, और हमने पिछले वाले चैप्टर्स के अंदर ये चीज़ पढ़ी है कि किसी त्रिभुज में अगर अपने पास में दो कोण बराबर हो तो उनकी सम्मुख भुजाएं जो हैं वो भी आपस में बराबर होती हैं। तो कोण दो के सामने वाली भुजा कौन है, सी डी, कोण चार के सामने वाली भुजा कौन है, ए डी। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे, अतः है अपने पास में ए डी जो है वो बराबर हो जाएगा सी डी के, और इसका कारण आप यहाँ पे ये चीज़ लिख लोगे, ठीक है, मैंने जो भी बोला था ये अपने पास में आ चुका, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब हमें तो क्या करना था, इसको क्या सिद्ध करना है, वर्ग सिद्ध करना है। वर्ग के लिए चारों कोण नब्बे होने थे, वो ऑलरेडी है क्योंकि एक आयत है, हमें तो बस चारों भुजाएं बराबर कर देनी है, अपना काम हो जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि चूंकि अपने पास में एक आयत है तो ए बी जो है वो किसके बराबर होगा, सी डी के, ठीक है। लेकिन सी डी जो है हम किसके बराबर प्रूफ कर चुके हैं, ए डी के, और ए डी जो है वो किसके बराबर होगा, इस बी सी के, क्योंकि समूह भुजाएं बराबर होती हैं। अतः हमने क्या सिद्ध कर दिया, चारों भुजाएं बराबर है। तो यहाँ पे आप बोलोगे ए बी सी डी एक ऐसा आयत है जिसकी चारों भुजाएं बराबर है, अतः हमारे पास में ए बी सी डी एक वर्ग है। बस ये लीजिए, आपके पास में ये जो है सिद्ध हो चुका है, इतना ही था अपने पास में, ठीक है। तो ये पहला वाला हिस्सा हो चुका है। अब हमारे पास में क्या आएगा, दूसरा वाला हिस्सा आएगा। दूसरा वाला हिस्सा क्या कहता है आपके पास में, विकर्ण बी डी जो है दोनों कोणों बी और डी को समद्विभाजित करता है। इस क्वेश्चन को अपन करें उससे पहले एक छोटा सा मैं डायग्राम बनाता हूँ, फिर अपन डिस्कस करते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ पे देखो डायग्राम बन चुका है। अब हमें क्या सिद्ध करना है, विकर्ण बी डी जो है दोनों कोण बी और डी को समद्विभाजित करता है, मतलब बराबर बराबर हिस्सों में से बांटता है। तो ये रहा बी डी, ये मान लीजिए आपके पास में क्या है, कोण पाँच है, तो कोण पाँच और कोण छः को बराबर करना है। ये मान लीजिए कोण सात है और ये मान लीजिए कोण आठ है, इनको बराबर करना है, तो अभी तो अपने पास में होगा, कैसे करें। तो यहाँ पे देखो अभी अभी हमने क्या बोला, अभी अभी हमने बोला कि ये जो आपके पास में ए बी सी डी क्या सिद्ध हो चुका है, अब एक वर्ग सिद्ध हो चुका है, वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये जो ए डी है और ये जो ए बी है ये आपस में बराबर होगा, है ना। तो यहाँ पे आपको एक त्रिभुज दिख रहा होगा, कौन सा, ये वाला ए बी डी। इस त्रिभुज में आप क्या देखोगे अपने पास में, आप यहाँ पे देखोगे कि ए डी जो है वो बराबर है ए बी के, तो आप यहाँ बोलोगे त्रिभुज ए बी डी में ए बी जो है वो बराबर है ए डी के, ठीक है। इसका कारण लिख दोगे, चारों भुजाएं वर्ग की बराबर होती हैं, ए बी बराबर है ए डी के। तो हमने पढ़ा है कि किसी त्रिभुज में अगर दो भुजाएं बराबर हो तो उनके सम्मुख कोण जो है वो भी बराबर होते हैं। तो ऐसे में ए डी के सामने वाला कौन कोण है, कोण पाँच, और ए बी के सामने वाला कौन है, कोण आठ, वो आपस में बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास में क्या आ जाएगा, इसको अपन समीकरण नंबर ले लेते हैं, कोई अपन ने समीकरण नंबर कुछ लिया नहीं, इसको मान लीजिए एक, तो ये समीकरण नंबर एक है। तो कोण पाँच जो है वो किसके बराबर अपन ने सिद्ध कर लिया है, कोण आठ के सिद्ध कर लिया है। ये एक काम तो हो चुका है। अब जरा यहाँ पे गौर से देखना, नेक्स्ट चीज अपने पास में, नेक्स्ट चीज क्या है, आप यहाँ पे देखिए ये जो सी डी है, ये जो आपके पास में सी डी है और ये जो आपके पास में ए बी है, ये क्या है, आपस में समांतर है, क्योंकि वर्ग की समूह भुजाएं समांतर होती हैं। और ये आपके पास में क्या हो जाएगा, एक आयत हो, एक अपने पास में विकर्ण हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। तो आप यहाँ पे बोलोगे चूंकि अपने पास में ए बी जो है वो समांतर है सी डी के तथा डी बी जो है वो विकर्ण है, तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, कोण पांच जो है वो बराबर हो जाएगा किसके अपने पास में, कोण सात के। इसका कारण क्या हो जाएगा, एकांतर अंतः कोण, ठीक है। ये मान लीजिए आपके पास में क्या हो चुका है, समीकरण नंबर दो हो चुका है। अब इसी तरह से आप यहाँ पे देखेंगे अपने पास में कि कोण छः और कोण आठ जो है वो भी आपस में बराबर हो जाएगा, एकांतर अंतः कोण है। तो आप बोलोगे यहाँ पे क्या, इसी तरह कोण छः बराबर हो जाएगा कोण आठ, और ये मान लीजिए क्या आपके पास में समीकरण नंबर तीन है, ठीक है। यहाँ तक ये तो स्टोरी अपने पास में हो चुकी है, मुझे थोड़ी सी जगह करने दीजिए, फिर अपन डिस्कस करते हैं। ऑलराइट, अब अपन यहाँ पे आगे आते हैं। अब देखो अपने लिए क्वेश्चन बहुत सिंपल होने वाला है, बहुत सिंपल कुछ इस तरह से कि कोण पाँच जो है अपने पास में किसके बराबर है, कोण पाँच बराबर है कोण आठ के, ठीक है, कोण पाँच बराबर है कोण आठ के, लेकिन कोण आठ जो है वो किसके बराबर है, कोण छः के। यही तो हमें सिद्ध करना था कि कोण पाँच और कोण छः बराबर है, यानी कि ये जो बी डी है कोण बी को समद्विभाजित करता है। इसी तरह से आप साथ में बोलोगे, साथ में साथ ही यहाँ पे देखेंगे कोण सात जो है आपके पास में, कोण सात और आठ को अपन को बराबर सिद्ध करना है ना, तो यहाँ पे देखेंगे कोण सात जो है वो किसके बराबर है, कोण पाँच के, लेकिन कोण पाँच किसके बराबर है, कोण आठ के। तो कोण सात बराबर क्या आ जाएगा, कोण आठ, यानी कि बी डी जो है कोण डी को समद्विभाजित करता है। तो ये आपकी प्रूफ हो चुका है। अब बस आप यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिख देना, विकर्ण बी डी दोनों कोणों बी और डी को समद्विभाजित करता है, और आपका ये प्रूफ हो चुका। एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए। अब अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपन आएंगे अगले वाले क्वेश्चन पे, वो अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर नौ, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी। तो देखो ए बी सी डी ये एक समांतर चतुर्भुज है कि विकर्ण बी डी पर, इसका ये जो विकर्ण बी डी आपको दिखाई दे रहा है, इसके लिए अपने पास में कुछ जानकारी दी हुई है। क्या, दो बिंदु P और Q इस प्रकार स्थित हैं, विकर्ण BD पे P और Q दो बिंदु इस प्रकार स्थित हैं कि ये जो DP है और ये जो PQ है ये दोनों आपस में बराबर है, DP बराबर BQ है, तो दर्शाना है हमें ये चार हिस्से जो है, आप पांच हिस्से जो है आपको सिद्ध करने रहेंगे। तो दिया है में आप लिख लोगे समांतर चतुर्भुज ABCD है, DP बराबर BQ है, ये चीज़ हो जाती है। अब हमें जो है सिद्ध करना है उसको अपन स्टेप बाय स्टेप करते हैं। सबसे पहला क्या है, त्रिभुज APD जो है वो सर्वांगसम है त्रिभुज CQB के, ठीक है। तो APD कौन सा है, देखो ये रहा APD ये, और नेक्स्ट आपके पास में क्या है CQB, तो यहाँ पे देखेंगे CQB, इन दोनों को हमें क्या करना है, सर्वांगसम सिद्ध करना रहेगा। चलिए कैसे करेंगे यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसके पहले वाले हिस्से पे आओगे, आप यहाँ पे बोलोगे त्रिभुज APD तथा त्रिभुज CQB में, ठीक है। सबसे पहले तो आप यहाँ पे बोलोगे अपने पास में कि ये जो BC है, ये जो BC है आपके पास में, ये किसके बराबर हो जाएगा अपने पास में AD के। इसका कारण क्या है, ABCD आपके पास में एक समांतर चतुर्भुज है तो उसकी सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो आप सबसे पहले ये चीज़ बोलोगे कि AD जो है वो अपने पास में किसके बराबर है, BC के, इसका कारण यहाँ पे लिख दोगे। फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि अपने पास में ये जो DP है और ये जो BQ है ये बराबर हो जाएगा। इसका कारण क्या है, ये दिया हुआ है अपन को, DP जो है वो बराबर है BQ के, दिया हुआ है, ठीक है, ये चीज़ हो जाएगा। अब नेक्स्ट अपने पास में क्या है, अगर आप सोचो कि भाई CQ और AP के बारे में कुछ कह सकते हैं क्या, नहीं, क्योंकि वो तो हमें अगले वाले हिस्से में सिद्ध करना है, बराबर वो हमें सिद्ध करना रहेगा। तो अब क्या करें, अब अपने पास में भुजा वाला तो रहा नहीं, दो भुजाएं आपके पास में है, कोण आपको कोई दे नहीं रखा है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे कैसे करेंगे, जरा ये यहाँ पे गौर से देखिएगा। यहाँ पे जो है आपके पास में दो कोण जो है वो बराबर होने वाले हैं। कौन कौन से कोण बराबर होने वाले हैं तो ज़रा डिस्कस करेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे, ये देखेंगे ये जो AD है आपके पास में और ये जो BC है ये एक दूसरे के समांतर है और इनके बीच में जो है आपके पास में कौन है, ये तिर्यक रेखा हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे में आप क्या बोलोगे कि ये वाला कोण जो है और ये वाला कोण जो है आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है, एकांतर अंत्य कोण से बराबर हो जाएंगे। तो मान लीजिए आपके पास में इस वाले कोण का नाम क्या है, अपन कोण एक ले लेते हैं और इस वाले कोण का नाम अपन क्या ले लेते हैं, कोण दो ले लेते हैं। तो यहाँ पे कोण एक जो है और कोण दो जो है वो बराबर हो जाएंगे, कोण एक बराबर है कोण दो के। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे, भुजा कोण भुजा, SAS सर्वांग समता नियम से ये दोनों त्रिभुज जो है आपके पास में क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। अतः है त्रिभुज APD जो है वो सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज CQB के। कौन से सर्वांग समता नियम से, SAS सर्वांग समता नियम से अपने पास में हो जाएगा। तो ये पहला हिस्सा जो है अपन यहाँ पे प्रूफ कर चुके हैं। अब सेकंड हिस्सा क्या प्रूफ करना है हमें, AP बराबर CQ। तो जरा गौर से देखिएगा कि AP जो है वो CQ के बराबर हो जाएगा। इसका कारण क्या है आपके पास में CPCT, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग जो है वो आपके पास में बराबर होते हैं, ये अपने पास में कारण हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख देंगे CPCT, ठीक है। तो ये दो हिस्से जो है अपने पास में प्रूफ हो चुके हैं। अब अपन आगे हैं आगे अगले वाले हिस्से पे। अगला वाला हिस्सा अपने पास में क्या है, वो है हमारे पास में कि त्रिभुज ए क्यू बी जो है वो सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज सी पी डी के। उसको अपन कैसे प्रूफ करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे। ऑल राइट, त्रिभुज ए क्यू बी, तो देखो ये रहा ए क्यू बी, ये वाला त्रिभुज, और C P D, C P D, ये दो त्रिभुज हैं आपके पास में, इनको हमें सर्वांगसम सिद्ध करना रहेगा। कैसे करेंगे, यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखेंगे, हम अपने पास में लिखना शुरू करेंगे त्रिभुज ए क्यू बी तथा त्रिभुज सी पी डी में। सबसे पहली चीज ए बी जो है वो आपके पास में किसके बराबर हो जाएगा, सी डी के। इसका कारण क्या हो जाएगा, सम्मुख भुजाएं जो है अपने पास में बराबर होती हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो बी क्यू है और ये जो आपके पास में डी पी है ये बराबर हो जाएगा। इसका तो कारण सिंपल है, अपने पास में दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप क्या बोलेंगे कि बी क्यू जो है वो बराबर हो जाएगा अपने पास में किसके, डी पी के, ये हो जाएगा। इसका कारण लिख देंगे, दिया हुआ है। अब हमें एक और जानकारी चाहिए। अब ए क्यू और पी सी के बारे में अगर आप सोच रहे हो कि ये अपन बराबर कर दे तो ये अपन को बराबर दिया हुआ नहीं है, उल्टा हमें ये बराबर प्रूफ करना है, सिद्ध करना है, तो इसका तो यूज करने को बचता ही नहीं है। तो जैसे हमने पहले वाले पार्ट को सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए था, एक कोण मिला था, उसी तरह यहाँ पे भी आपके पास में एक कोण मिलेगा। अब वो कोण कौन सा है जरा यहाँ पे देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। आप तो यहाँ पे ये देखिए कि अपने पास में ये जो ए बी है ये समांतर है किसके, इस डी सी के जो है समांतर है। इसमें आपको एक तिर्यक रेखा कौन दिखाई दे रही है, ये वाली आपको तिर्यक रेखा दिखाई दे रही है बी डी। तो जब ये तिर्यक रेखा दिखाई दे रही है तो ऐसे में आपके पास में जो है ये वाला कोण और ये वाला कोण जो है आपस में बराबर हो जाएगा। मान लीजिए इनका अपन कुछ नामकरण कर देते हैं, ये आपके पास में कोण तीन है और ये आपके पास में क्या है, कोण चार है। तो कोण तीन और कोण चार बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ए क्यू बी का, तो कोण तीन बराबर है अपने पास में किसके, कोण चार के, ये अपन सिद्ध कर चुके हैं। तो अतः ये दोनों त्रिभुज जो हैं आपके पास में क्या हो जाएंगे, सर्वांग सम हो जाएंगे। किससे हो जाएंगे, एस ए एस सर्वांग समता कसौटी से अपने पास में हो जाएंगे, ठीक है, एस ए एस सर्वांग समता नियम से। तो इससे अपने तीसरे वाला हिस्सा जो है वो भी प्रूफ हो चुका है। अब नेक्स्ट आपके पास में क्या हो जाता है कि ए क्यू जो है वो किसके बराबर है, सी पी के, तो वो तो ऑटोमेटिकली आ ही जाएगा, ए क्यू बराबर सी पी। क्यों, सी पी सी टी से सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भाग जो है अपने पास में क्या होते हैं, वो बराबर होते हैं, सी पी सी टी। तो ये लीजिए चौथा हिस्सा भी अपने पास में हो चुका है। अब हमें पांचवा हिस्सा सिद्ध करना है जो कि क्या है, ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। अब ये ए पी सी क्यू क्या है, ये देखो ए पी सी क्यू, ये जो अंदर अंदर दिखाई दे रहा है ना, ये आपको करना है। तो मैं थोड़ा सा एक बार चीज़ें मिटाता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी से दिखे।
यहाँ पे देखेंगे ये रहा ए पी सी क्यू, ये वाला जो है आपके पास में क्या सिद्ध करना है, ये एक समांतर चतुर्भुज है। अब समांतर चतुर्भुज, अपन किसी भी चतुर्भुज को समा, चतुर्भुज तो है ही, चार भुजाओं का है तो समा, चतुर्भुज तो है ही। समांतर चतुर्भुज सिद्ध करने के लिए अपन ने कई कंडीशंस पढ़ी थी कि सम्मुख भुजाओं के दो युग्म बराबर कर दो, सम्मुख भुजाओं के दो युग्म समांतर कर दो, या फिर आपके पास में सम्मुख भुजा का एक युग्म बराबर तथा समांतर कर दो तो आपका काम बन सकता है। ठीक है, इनमें से अपन कौन सा प्रयोग करने वाले हैं, तो अपन इस बात का प्रयोग करेंगे पांचवें वाले हिस्से में। आप क्या बोलोगे, चतुर्भुज ए पी सी क्यू में, चतुर्भुज ए पी सी क्यू में सबसे पहली बात आप क्या बोलोगे कि ए पी जो है वो बराबर है किसके, सी क्यू के। ऊपर सिद्ध कर दिया था हमने ए पी बराबर सी क्यू, ठीक है, ए पी बराबर सी क्यू। फिर नेक्स्ट हमने सिद्ध करा था कि ए क्यू बराबर सी पी, ए क्यू बराबर सी पी, ए क्यू बराबर सी पी। तो इस चतुर्भुज ए पी सी क्यू में हमने क्या करा है, सम्मुख भुजाओं के दो युग्म को बराबर सिद्ध कर दिया है, अतः ए पी सी क्यू आपके पास में एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, बस ये स्टेटमेंट लिखो और इसके साथ ही आपका क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए। अब अपन आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। प्रश्नावली-8 को अपन डिस्कस कर चुके हैं। अब उसके बाद वाले टॉपिक का जो अपने पास में डिस्कशन रहेगा, यहाँ पे सबसे पहले अपने पास में क्या है, प्रमेय 8.9 है, जो कि अपने पास में काफी फेमस है और वो किस नाम से कहलाती है, मध्य बिंदु प्रमेय जो है उसके नाम से कहलाती है। इसका विलोम जो है, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम, वो भी अपन इसके बाद पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे मध्य बिंदु अपने पास में, मध्य बिंदु प्रमेय अपने पास में क्या है। मान लीजिए आपके पास में एक त्रिभुज एबीसी दे रखा है, नामकरण आप अपनी इच्छा अनुसार कुछ भी कर सकते हैं। किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को, मान लीजिए आपके पास में त्रिभुज एबीसी है, P जो है वो मध्य बिंदु है इस AC का, Q जो है वो मध्य बिंदु है इस BC का। किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड, P और Q को मिलाने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के, तीसरी भुजा कौन है भाई, ये पहली भुजा, ये दूसरी भुजा, तो तीसरी भुजा आपके पास में ये AB तो बचा, तो तीसरी भुजा के समांतर तथा आधा होता है। ठीक है, एनसीईआरटी में इतना हिस्सा नहीं दे रखा है, लेकिन ये अपन यहाँ पे लेते हैं। ठीक है, मध्य बिंदु प्रमेय के अंदर अपन ये चीज लेते हैं। तो आप क्या बोलोगे कि ये जो रेखाखंड है PQ तीसरी भुजा के समांतर तथा आधा होता है। तीसरी भुजा क्या है, AB, AB का आधा हो जाएगा PQ। ये बात अपने पास में रहती है, मध्य बिंदु प्रमेय के नाम से कहलाती है। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। अब वो क्या है जरा समझने की कोशिश करते हैं। किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, मान लीजिए त्रिभुज एबीसी है आपके पास में, ठीक है, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, एक भुजा के ए बी का मध्य बिंदु मान लीजिए पी है आपके पास में, दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा, दूसरी भुजा के समांतर, ये समांतर खींच रहा हूं मैं जानबूझ के, और मान लीजिए कि ये समांतर जब खींची तो एसी को क्यू पे प्रतिच्छेद करती है। किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से तीसरी दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। तीसरी भुजा को, ये तीसरी हो जाएगी इस बार, समद्विभाजित करती है, यानी कि ये जो ए क्यू है और ये जो सी क्यू है ये बराबर हो जाएगा। अगर हमें दे रखा है कि पी मध्य बिंदु है और इस दूसरी भुजा के समांतर एक रेखाखंड खींचते हैं तो वो तीसरी भुजा को जो है समद्विभाजित करता है, ये अपने पास में बात है, ठीक है। अब इसका प्रयोग जो है अपन यहाँ पे कुछ उदाहरण में और कुछ क्वेश्चन में भी करके देखेंगे। तो चलिए आते हैं सबसे पहले अपन किसमें, उदाहरण नंबर आठ पे। वो अपने पास में क्या कहता है, एल एम और एन तीन समांतर रेखाएं हैं। देखो एल एम और एन समांतर रेखाएं हैं अपने पास में, जो तिर्यक रेखाओं पी और क्यू द्वारा, तिर्यक रेखा कौन कौन सी है, पी और क्यू, इस प्रकार प्रतिच्छेदित है कि एल एम और एन रेखा पी पर समान अंतःखंड ए बी और बी सी काटती है। तो ये जो पी जो आपके उसमें तिर्यक रेखा है एल एम एन को इस प्रकार काटती है, इस प्रकार की रेखा पी पर समान अंतःखंड ए बी और बी सी काटती है, समान अंतःखंड ए बी और बी सी, मतलब कि ये जो आपको दिख रहा है ना ए बी और ये जो आपको दिख रहा है यहां से लेके यहां तक बी सी, ये दोनों बराबर है, समान अंतःखंड काटती है। इसका मतलब यही है कि ए बी बराबर है आपके पास में बी सी में, तो दिया है मैं अपन लिख लेंगे एल समांतर एम समांतर एन, ए बी बराबर है आपके पास में किसके, बी सी के। दर्शाइए कि एल एम और एन रेखा क्यू पर भी, एल एम और एन रेखा क्यू पर भी समान अंतःखंड डी ई और ई एफ काटता है, समान अंतःखंड डी ई और ई एफ काटता है, मतलब कि इनको बराबर सिद्ध करना है। डी ई को हमें किसके बराबर सिद्ध करना है, ई एफ के बराबर सिद्ध करना है। कैसे करेंगे यहाँ पे देखेंगे। तो सिद्ध करना है आपने लिख लिया है। अब अपन आते हैं उपपत्ति पे। तो सबसे पहले क्या करिए, आप यहाँ पे जरा एक डायग्राम देखो। सबसे पहले आप यहाँ पे इस वाले त्रिभुज को देखेंगे, कौन सा वाला है अपने पास में, ये वाला त्रिभुज आप है ए सी एफ में। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, त्रिभुज ए सी एफ में चूंकि आपके पास में बी जो है मध्य बिंदु है, ठीक है, बी मध्य बिंदु है तथा ये जो BG है ये किसके समांतर है, इस CF के समांतर है, क्योंकि MN के समांतर है। BG जो है वो समांतर है किसके, CF के। तो अभी अभी हमने पढ़ा था मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर खींचा गया रेखा खंड तीसरी भुजा को यानी कि AF को समद्विभाजित करता है, दो बराबर हिस्सों में बांटता है। यानी कि ये जो आपके पास में AG है और ये जो आपके पास में GF है ये बराबर हो जाएगा, तो AG बराबर है किसके, GF के, और इसका कारण क्या हो जाएगा, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम यहाँ पे कारण लिख दीजिएगा, कारण बड़ा जरूरी है इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। ये काम अपने पास में हो गया। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए हमारे पास में जो है एक और त्रिभुज देखने को मिलता है, वो कौन सा है, ये वाला ADF, ठीक है। अभी अभी हमने जो है यहाँ पे सिद्ध किया ही है कि AG बराबर GF है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखना, आप क्या लिखोगे, अब त्रिभुज ADF में, ADF में, उस पर्पल वाले की बात कर रहा हूं, त्रिभुज ADF में G जो है वो मध्य बिंदु है, चूंकि G मध्य बिंदु है, तथा ये जो GE है ये समांतर है किसके, इस AD के, क्यों, क्योंकि M जो है समांतर है L के, तथा GE समांतर है AD के। तो मध्य बिंदु के प्र, मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से हम क्या कह सकते हैं कि E जो है वो भी मध्य बिंदु होगा इस DF का, यानी कि DE जो है वो बराबर होगा EF के। तो DE बराबर हो जाएगा अपने पास में EF, और इसका कारण क्या हो जाएगा, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। और यही तो हमें सिद्ध करना था, सिद्ध करना है DE बराबर EF, ये हमने सिद्ध कर दिया है। और लास्ट में एक छोटा सा स्टेटमेंट लिख दीजिएगा कि आ, रेखा LMN और रेखा Q पर भी समान अंतःखंड DE और EF काटता है। इस तरह से आपके पास में यहाँ पे जो है ये प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। I hope यहाँ तक की क्लैरिटी होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपन आते हैं किस पे, प्रश्नावली 8.2 के प्रश्न नंबर 1 पे। वो अपने पास में क्या लिखा है जरा उसको समझने की कोशिश करते हैं। ABCD एक चतुर्भुज है, ABCD एक चतुर्भुज है जिसमें P, Q, R और S क्रमशः भुजाओं AB, BC, CD और DA के मध्य बिंदु हैं, ठीक है। P जो है AB का मध्य बिंदु है, Q जो है BC का मध्य बिंदु है, R जो है CD का मध्य बिंदु है और DA का मध्य बिंदु S है, ठीक है। तो यहाँ पे आप दिया है मैं लिख लेंगे चतुर्भुज ABCD, AP बराबर BP, क्यों, क्योंकि P मध्य बिंदु है ना, BQ बराबर CQ क्योंकि Q मध्य बिंदु है, CR बराबर DR क्योंकि R मध्य बिंदु है। इस तरह से अपने पास में रहता है। अब दर्शाइए सबसे पहला क्या, SR जो है समांतर है AC के और SR जो है एक बटा दो है AC के। ये देखो ये रहा SR और ये रहा AC, ये अपन को काम करना रहेगा। कैसे करें, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए अपने पास में एक त्रिभुज आपको दिखाई देगा, कौन सा वाला, ये वाला।
ए सी डी, ठीक है। इस त्रिभुज ए सी डी में आप क्या देख रहे हो कि ये जो भुजा है ए डी, इसका मध्य बिंदु एस है, और ये जो भुजा है सी डी, इसका मध्य बिंदु क्या है आपके पास में आर हो जाएगा। तो यहाँ पे मध्य बिंदु प्रमेय को जरा याद करेंगे आप लोग, क्या लिखा था अपने पास में मध्य बिंदु प्रमेय? किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड, किसी त्रिभुज की दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के समांतर तथा आधा होता है। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि त्रिभुज एडीसी में, यहाँ पे आप लिख लोगे, चूंकि एस जो है मध्य बिंदु है डी ए डी का तथा आर जो है मध्य बिंदु है सी डी का, तो एस आर जो है वो समांतर होगा ए सी के तथा एस आर जो है वो एक बटा दो ए सी के बराबर होगा, मध्य बिंदु प्रमेय इसका कारण हो जाएगा। ठीक है, बस इतना ही आपको करना रहेगा। तो पहला वाला हिस्सा जो है वो तो आपके यहाँ से प्रूफ हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपको क्या प्रूफ करना है कि ये जो पी क्यू है और ये जो एस आर है इसको प्रूफ करना रहेगा। कैसे करेंगे, ये मान लीजिए अपने पास में स्टेटमेंट एक है, ये आपके पास में समीकरण नंबर दो है, अपने पास में आगे काम पड़ेगा तो अपन इसका प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब दूसरे वाले हिस्से को अपन प्रूफ करें उसके लिए अपने पास में क्या रहेगा, यहाँ पे आप ज़रा देखेंगे, जैसे आपके पास में ये त्रिभुज ए सी डी है ना, उसी तरह हमें एक और त्रिभुज देखने को मिलेगा। कौन सा वाला, ये वाला ए बी सी, ये त्रिभुज देखने को मिलेगा। इस त्रिभुज ए बी सी में आप क्या देखोगे कि P जो है आपके पास में मध्य बिंदु है ए बी का और Q जो है वो मध्य बिंदु है बी सी का। तो आप यहाँ पे लिखेंगे इसी तरह इसी तरह पी ए बी का मध्य बिंदु है, क्यू बी सी का मध्य बिंदु है। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदु को जोड़ने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के समांतर तथा आधा होता है, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। तो आप यहाँ पे क्या कह दोगे कि पी क्यू जो है वो आपके पास में समांतर हो जाएगा किसके, इस ए सी के, तथा पी क्यू जो है आपके पास में वो किसके बराबर हो जाएगा, आधा हो जाएगा ए सी का। ठीक है, तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा, स्टेटमेंट नंबर तीन, यानी कि, और ये आपके पास में समीकरण नंबर चार हो जाएगा। ठीक है, ये समीकरण नहीं है ना, इसलिए मैं समीकरण नहीं कह रहा, यहाँ पे एक स्टेटमेंट मान लो, एक कथन मान लो, कथन संख्या तीन और वो समीकरण नंबर चार, ये अपने पास में आ चुका है। ठीक है, I hope यहाँ तक की बात क्लियर होगी। अब जरा यहाँ पे देखना, अब हमें क्या सिद्ध करना है, पी क्यू बराबर एस आर है ना। तो यहाँ पे आप देखो कि पी क्यू जो है वो किसके बराबर है, ए सी, एक बटा दो ए सी के, लेकिन एक बटा दो ए सी जो है वो किसके बराबर है, एस आर के। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, पी क्यू बराबर एस आर, और इसका कारण क्या हो जाएगा, समीकरण दो तथा समीकरण चार से हम ये बात जो है कह सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा वाला हिस्सा अपने पास में प्रूफ हो चुका है, ठीक है। अब तीसरे वाले हिस्से पे जाएं उससे पहले एक छोटी सी चीज और देख लो, वो ये साथ ही कि अपने पास में पी क्यू जो है वो किसके समांतर है, ए सी के, लेकिन ए सी जो है वो किसके समांतर है, एस आर के। तो यहाँ पे आप लिख दोगे पी क्यू समांतर है एस आर के, और इसका कारण क्या हो जाएगा, समीक ये कथन एक तथा कथन तीन से हम ये बात कह सकते हैं, ठीक है। ये बात हो गई अपने पास में। अब यहाँ पे देखो, ये जो आपके पास में चतुर्भुज पी क्यू आर एस है, इस चतुर्भुज पी क्यू आर एस में आपको क्या प्राप्त हुआ, आपको ये प्राप्त हुआ कि पी क्यू एस आर के बराबर है और पी क्यू जो है समांतर है एस आर के। ये देखो ये रहा, ये जो पी क्यू है ये इस एस आर के समांतर है और ये जो पी क्यू है इस एस आर के बराबर भी है। तो हमने इस बारे में पढ़ा था कि किसी चतुर्भुज को अगर समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना हो तो उसके एक समभुजाओं के युग्म को बराबर तथा समांतर सिद्ध कर दो तो आपके पास में वो समांतर चतुर्भुज बन जाएगा। तो यहाँ पे आप ये चीज़ तो ऑब्जर्व कर रहे हो कि पी क्यू आर एस एक चतुर्भुज है, आप यहाँ पे लिखोगे पी क्यू आर एस एक चतुर्भुज है जिसमें समभुजाओं का एक युग्म बराबर तथा समांतर है, अतः पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। बस इसके साथ जो है आपका यहाँ पे क्वेश्चन पूरा हो जाता है, ठीक है। तीसरा हिस्सा भी आपके पास में हो जाएगा। इस तरह से जो अपन यहाँ पे इसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। मैंने जो स्टेटमेंट बताए हैं वो आपको कंप्लीट कर लेने रहेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट अपन आते हैं किस पे, प्रश्न नंबर तीन पे। वो अपने पास में क्या लिखा है जरा समझने की कोशिश करते हैं। ए बी सी डी एक आयत है, तो सबसे पहले एक ए बी सी डी हम एक आयत बना लेंगे जिसमें पी क्यू आर एस क्रमशः भुजाओं A B B C C D और डी ए के मध्य बिंदु है। तो पी क्यू आर एस मध्य बिंदु है इन भुजाओं के। दर्शाइए कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समचतुर्भुज है। हमें क्या दर्शाना रहेगा कि ये जो चतुर्भुज पी क्यू आर एस जो है ना, ये आपके पास में क्या है, एक सम चतुर्भुज होने वाला है जिसकी सभी भुजाएं बराबर है। इसको कैसे करेंगे, प्लान इतना सा है कि सबसे पहले अपन किसी भी चतुर्भुज को समांतर चतुर्भुज करेंगे, बनाएंगे। समांतर चतुर्भुज की अगर सभी भुजाएं बराबर हो जाएं तो आपके पास में वो क्या बन जाएगा, वो एक सम चतुर्भुज बन जाएगा। ये अपने पास में प्लान है। चलिए करते हैं, कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए अपने पास में कि इस आयत का, इस आयत ए बी सी डी का अपने पास में एक वो भी तो रहेगा विकर्ण। मान लीजिए आपके पास में वो विकर्ण क्या है, ए सी है, ठीक है। ये बात अपने पास में हो चुकी है। अब जैसे हमने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था, पिछले वाले क्वेश्चन में हमने क्या करा था, सबसे पहले यहाँ पे आपने एक त्रिभुज के अंदर देखा था। त्रिभुज कौन सा था, मान लीजिए सबसे पहले अपन ये वाला लेते हैं, त्रिभुज ए डी सी, ठीक है।
तो आप क्या बोलेंगे, त्रिभुज ए डी सी में चूंकि अपने पास में एस जो है वो मध्य बिंदु है ए डी का, आर जो है आपके पास में वो मध्य बिंदु है सी डी का, तो आप मध्य बिंदु प्रमेय के मध्य बिंदु प्रमेय से क्या कह सकते हो कि एस आर जो है वो आपके पास में समांतर होगा ए सी के तथा एस आर जो है वो आपके पास में बराबर होगा एक बटा दो ए सी के। ये बात अपन कह सकते हैं, ठीक है, ये बात हो गई। अब हम देखते हैं दूसरी बात, ठीक है, ये तो हुई इस त्रिभुज ए डी सी में। इसी तरह ये नीचे वाला त्रिभुज भी तो आपको दिखाई दे रहा होगा बी ए सी में, तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे, इसी तरह त्रिभुज बी ए सी में हम क्या कह सकते हैं कि P जो है वो मध्य बिंदु ए बी का, Q जो है वो बी सी का मध्य बिंदु है, तो हम मध्य बिंदु प्रमेय से बोलेंगे कि ये जो PQ है ये समांतर होगा AC के तथा आधा होगा, तो PQ जो है वो समांतर होगा AC के तथा PQ जो है वो आधा होगा AC से, ठीक है। ये बात अपने पास में हो चुकी है। मान लीजिए आपके पास में ये जो है क्या है, कथन एक है, ये समीकरण नंबर दो है, ये कथन तीन है, ये समीकरण नंबर आपके पास में चार है, ठीक है। जब जरूरत पड़ेगी तो अपने काम आएगा। ये हमने यहाँ पे तैयार करके रख लिया। अब यहाँ पे आप देखिए कि जैसे ही आपने ये सब चीज़ें बोली तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे अपने पास में कि एस आर जो है, यहाँ पे देखना, अब पी क्यू जो है वो समांतर है ए सी के, लेकिन ए सी जो है वो किसके समांतर है, एस आर के, तो पी क्यू समांतर आपके पास में एस आर आ जाएगा। साथ ही एक चीज और कह सकते हो, बिल्कुल जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में क्या वही कर रहे हैं, यहाँ पे देखो पी क्यू जो है वो किसके बराबर है, ए सी के आधे के, तो पी क्यू बराबर है ए सी के आधे के, लेकिन ए सी का आधा जो है वो किसके बराबर है, एस आर के, तो पी क्यू बराबर एस आर। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे कि पी क्यू जो है एस आर के समांतर भी है तथा पी क्यू जो है वो बराबर भी है एस आर के। तो किसी भी चतुर्भुज में अगर सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर तथा समांतर हो जाए तो वो आपके पास में क्या हो जाएगा, एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, अतः पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है। इसका स्टेटमेंट लिखना है आपने, ये जो मैंने अभी बोला ना वो वाला स्टेटमेंट लिखना रहेगा, समांतर चतुर्भुज है। इतना काम तो अपन ने कर दिया। अब किसी भी समांतर चतुर्भुज में अगर चारों भुजाएं बराबर हो जाए तो वो समचतुर्भुज बन जाएगा। तो ये काम अपन और कर लेते हैं, अपना काम समचतुर्भुज का हो जाएगा। अब उसको कैसे करें, तो यहाँ पे देखिए अपने पास में आ, सबसे पहले आप यहाँ पे बोलोगे चूंकि अपने पास में ए बी सी डी एक आयत है और आयत के विकर्ण जो है एक आयत के विकर्ण जो होते हैं एक दूसरे के बराबर होते हैं। ये हमने देखो आज हमने पढ़ाई इसके बारे में हमने पढ़ा था कि आयत जो है आपके पास में विकर्ण बराबर होते हैं। ये देखेंगे आयत दोनों विकर्ण जो है बराबर है, ठीक है। अब इस बात का अपन जो है यहाँ पे प्रयोग करने वाले हैं, कैसे, यहाँ पे देखेंगे तो इसके विकर्ण कौन कौन से हैं आयत के, ए सी और बी डी। तो आप यहाँ पे बोलोगे ए सी बराबर बी डी, इसका कारण लिख दोगे, आयत के दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। अब मैं दोनों तरफ क्या कर रहा हूँ, एक बटा दो से जो है गुणा कर दूंगा, तो देखो क्या हो जाएगा, एक बटा दो ए सी बराबर है आपके पास में किसके, एक बटा दो बी डी के, ठीक है, ये बात अपने पास में हो जाती है। अब एक बटा दो ए सी जो है वो आपके पास में किसके बराबर है, एक बटा दो ए सी जो है वो आपके पास में एस आर के बराबर आ रहा है, ठीक है। अब एक बटा दो बी डी जो है वो आपके पास में किसके बराबर होएगा, ये चीज़ ज़रा गौर से देखिएगा, मैं आपको फटाफट से फिगर के अंदर दिखाता हूँ। यहाँ पे ये आपके पास में क्या है, ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, और मैं एक बार फिगर पूरा कर लेता हूँ। ऑल राइट, फिगर पूरा हो चुका अपने पास में। ऑल राइट, अब यहाँ पे देखना कि ये आपके पास में क्या है, बी डी आपके पास में विकर्ण आ चुका है। त्रिभुज आपको क्या दिख रहा है, ए बी डी त्रिभुज जो है आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, ये वाला ए बी डी। इस त्रिभुज में आपको प्राप्त है कि P जो है मध्य बिंदु है A का, S जो है मध्य बिंदु है ए डी का। तो ऐसे में मध्य बिंदु प्रमेय से आप क्या कहोगे कि एस पी जो है आपके पास में वो किसके बराबर होगा, एक बटा दो बी डी के बराबर होगा, साथ में एस पी जो है वो बी डी के समांतर भी होगा। वो अपने काम का चीज़ नहीं है, ये अपने काम की चीज़ है, ठीक है। अब एक बटा दो ए सी जो है वो किसके बराबर था, एस आर के, वो अपन ने लिख लिया, और एक बटा दो बी डी जो है वो किसके बराबर है, एस पी के। तो यहाँ पे आप क्या लिख लोगे, एस पी, ठीक है, इस चीज़ को भी आप कहीं पे मेंशन कर लीजिएगा। तो एस आर बराबर अपने पास में क्या आ चुका है, एस पी आ चुका है। ये बहुत अपने पास में एक खास इंपॉर्टेंट चीज़ आई है क्योंकि इसी का प्रयोग अपने पास में रहेगा, एस आर बराबर एस पी। और ये मान लीजिए अपने पास में क्या है, समीकरण नंबर पाँच। अब ज़रा यहाँ पे देखना, चूंकि पी क्यू आर एस आपके पास में क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, तो समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, तो आप क्या बोलोगे, पी क्यू किसके बराबर होगा, एस आर के, बराबर, वो सम्मुख भुजा है ना, पी क्यू बराबर एस आर के, लेकिन एस आर किसके बराबर है, एस पी के, और एस पी जो है वो किसके बराबर होगा, आर क्यू के, क्योंकि सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, चारों भुजाएं बराबर आ चुकी है, किसकी, समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस की। तो एक ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो वो आपके पास में क्या कहलाता है, समचतुर्भुज। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, अतः पी क्यू आर एस एक समचतुर्भुज है। इसके साथ ही अपने पास में ये जो है क्वेश्चन पूरा हो चुका है। इस तरह से अपने पास में रहेगा। तो ये अपन ने स्टेप बाय स्टेप करा, ठीक है, एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए। अब अपन आगे बढ़ते हैं। तो अब हम आते हैं लास्ट क्वेश्चन के, आज के इस डिस्कशन के, इस ONE-SHOT के, वो अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर पाँच। एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में, तो ए बी सी डी समांतर चतुर्भुज है, ई और एफ क्रमशः, ई और एफ क्रमशः भुजाओं ए बी और सी डी के मध्य बिंदु है। मध्य बिंदु है इसका मतलब ये कि वो दो बराबर हिस्सों में इसको बांटेंगे, और तो क्या, मध्य बिंदु एक तो ये हो जाएगा ई, तो आप क्या कह सकते हो ए ई जो है वो किसके बराबर है, ई बी के। तो यहाँ पे आप लिखोगे ए ई बराबर है अपने पास में किसके, ई बी के। फिर नेक्स्ट एफ जो है वो मध्य बिंदु है, यानी कि डी एफ बराबर सी एफ, ये भी कह सकते हो, और या फिर ये भी लिख लो कि एफ जो है आपके पास में मध्य बिंदु है। दोनों बातें लिख लो, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दिया है मैं आपने लिख ही लिया। अब देखो, दर्शाइए कि रेखाखंड ए एफ और ई सी, दर्शाइए कि रेखाखंड ए एफ और ई सी, रेखाखंड ए एफ और ई सी विकर्ण बी डी को, विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, समत्रिभाजित लिखा है आपके पास में। समत्रिभाजित का मतलब क्या हो जाता है आपके पास में, सम का मतलब होता है बराबर, त्रि मतलब तीन, भाजित मतलब विभाजित करते हैं। यानी कि ये जो ए एफ है और ये जो ई सी है, इस बी डी को तीन बराबर हिस्सों में विभाजित करते हैं। सम द्विभाजित लिखा हो मतलब दो बराबर हिस्सों में, त्रिभाजित लिखा है मतलब सम त्रिभाजित लिखा है मतलब तीन बराबर हिस्सों में। तो आप क्या बोलोगे कि ये जो अपने पास में डी पी है, ये जो अपने पास में पी क्यू है और ये जो अपने पास में बी क्यू है, ये तीनों आपस में बराबर है, ये बराबर सिद्ध करने हैं, ठीक है। तो यही चीज़ लिखी, बी क्यू बराबर क्यू पी बराबर पी डी, नीचे से लिखा हुआ है, ठीक है, बी क्यू बराबर क्यू पी बराबर पी डी, ये अपने पास में हो जाएगा। आई होप ये चीज़ क्लियर है। तो ये अपन को सिद्ध करना है, कैसे करेंगे, तो चलिए अपन शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन आते हैं इसकी उत्पत्ति पे। आप यहाँ पे अपने पास में एक त्रिभुज में देखेंगे, त्रिभुज आपके पास में कौन सा है, ये वाला ए पी बी, ठीक है। इस त्रिभुज ए पी बी में आपके पास में, मैं पहले यहाँ पे लिख लेता हूँ, त्रिभुज ए पी बी में आप क्या कह सकते हो, ई जो है अपने पास में मध्य बिंदु है, ठीक है। तो मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से मेरा प्लान क्या है, मैं ये सिद्ध कर दूंगा कि Q जो है वो अपने पास में इस BP का मध्य बिंदु है, ठीक है। तो यानी कि PQ और Q भी बराबर आ जाएगा। सेम इसी तरह मेरे पास में DCQ जो है एक और त्रिभुज दिखेगा, उसके अंदर यहाँ पे जो अपन ने सिद्ध किया है ना उस बात का अपन प्रयोग करेंगे, ठीक है। मतलब ये जो F आपके पास मध्य बिंदु है ना, उससे आप प्रूव कर लोगे DP और PQ बराबर है। अब ये तो हो गया अपने पास में करना क्या है एट द एंड, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये है, प्रॉब्लम ये है अपने पास में कि जब हमने मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम पढ़ा था ना, तो उसमें क्या लिखा था, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। अब यहाँ पे आपके पास में ये तो दिख रहा है आपको कि ई जो है मध्य बिंदु है, ई क्यू जो है आपके पास में रेखाखंड दिख तो रहा है, लेकिन ये थोड़ा ना बोला क्वेश्चन ने कि ये जो ई क्यू है आपके पास में ये इस ए पी के समांतर है। समांतर नहीं दे रखा है। जब समांतर नहीं दे रखा मतलब कि मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम का पूरा स्टेटमेंट दे रखा है क्या? नहीं, पूरी जानकारी नहीं दे रखी है, तो हम मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम डायरेक्टली नहीं लगा सकते। तो पहले हमें ये सिद्ध करना पड़ेगा कि ये जो आपके पास में ई क्यू है ये आपके पास में समांतर होगा किसके, ए पी के। अब इस बात को अपन कैसे करें यहाँ पे जरा देखेंगे। अब इस बात को अपन कैसे प्रूफ करें यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए अपने पास में कि हमारे पास में ए बी सी डी क्या है? एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये जो पूरा का पूरा ए बी है और ये पूरा का पूरा सी डी है, ये बराबर होगा। तो आप क्या बोलोगे, पी क्यू आर एस में, चतुर्भुज पी क्यू आर एस में ए बी बराबर है अपने पास में सी डी के, सम्मुख भुजाएं जो है बराबर होती हैं। अब दोनों तरफ अगर मैं एक बटा दो से गुणा कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या? मैथमेटिक्स में तो कर सकते हैं। एक बटा दो ए बी बराबर होगा अपने पास में एक बटा दो सी डी। अब ए बी का आधा क्या है? ए ई, क्यों? क्योंकि ई तो मध्य बिंदु है। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, ए ई बराबर सी डी का आधा जो है आपके पास में क्या होगा, डी एफ भी होगा और एफ सी भी होगा। लेकिन मैं पता क्या है, एफ सी लूंगा। क्यों? उसका एक कारण है। कारण क्या है कुछ सेकंड्स में आपको पता लगेगा। डी एफ भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्या लूंगा, सी एफ। तो ए ई बराबर आपके पास में क्या आ जाएगा, सी एफ आ जाएगा। ये मान लीजिए समीकरण नंबर एक आपके पास में आ चुका है, बहुत खास है अपने पास में। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अपने पास में क्या है कि ये चतुर्भुज पी क्यू आर एस है, चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं समांतर भी होती हैं। तो ये जो ए बी है और ये जो सी डी है ये समांतर होगा, तो ए बी जो है वो समांतर होगा अपने पास में सी डी के। अब ए बी का हिस्सा क्या है, ए ई है, तो ए बी का हिस्सा ए ई भी जो है वो समांतर होगा सी डी के, और सी डी का हिस्सा क्या है, सी एफ है, तो ए ई जो है वो सी एफ के समांतर होगा। तो ए ई समांतर है सी एफ के। मान लीजिए ये कथन है आपके पास में दो, तो आपने यहाँ पे आपको एक चतुर्भुज दिखाई देगा। चतुर्भुज कौन सा, ए ई सी एफ। इस चतुर्भुज ए ई सी एफ में आप क्या देख रहे हो, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म ए ई और सी एफ बराबर भी है और सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर भी है और समांतर भी है। अतः ए ई सी एफ एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, इसका कारण भी आपको यहाँ पे लिखना रहेगा अपने पास में कि सममुख किसी चतुर्भुज में समभुजाओं का युग्म बराबर तथा समांतर हो तो वो आ, समांतर चतुर्भुज कहलाता है। ठीक है, ये इसका यहाँ पे आप एक कारण लिख लीजिएगा। ये अपने पास में समांतर चतुर्भुज आ चुका है। अब अपन आते हैं अपने मेन क्वेश्चन सॉल्विंग पे। अब अपने पास में क्वेश्चन सॉल्विंग जो है बहुत ईजी होने वाली है। ठीक है, इसको अपन समांतर चतुर्भुज सिद्ध कर चुके हैं। अब मैं थोड़ा सा डायग्राम जो है हल्का कर लेता हूँ ताकि अपन देख पाएँ आसानी से। हमने इसको समांतर चतुर्भुज सिद्ध कर दिया है तो हम इसका प्रयोग करेंगे। अब आइए यहाँ पे आप एक त्रिभुज में, त्रिभुज कौन सा, ये वाला ए पी बी में। ठीक है, ए पी बी में आप क्या देख रहे हो, ई जो है मध्य बिंदु है। ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, त्रिभुज ए पी बी में ई जो है मध्य बिंदु है। ठीक है, फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे ये भी देखना कि ये जो है आपके पास में ए ई सी एफ समांतर चतुर्भुज है, तो ये जो ए ई है और ये जो ई सी है ये समांतर होंगे। तो ए एफ का जो हिस्सा है आपके पास में ये ए पी ए एफ का ये जो हिस्सा है आपके पास में ए पी, ये समांतर होगा किसके, इस ई सी का हिस्सा ई क्यू के। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से कि अगर किसी त्रिभुज में किसी भुजा से, ये देखो अपन ने यहाँ पे स्टडी किया था, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा, ठीक है, किसी भुजा के तीसरी दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। समद्विभाजित करती है मतलब दो बराबर हिस्सों में बांटती है, यानी कि Q जो है इस PB का मध्य बिंदु हो जाएगा, यानी कि PQ बराबर क्या हो जाएगा, QB हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, आप पूरा लिख लीजिएगा कि PQ बराबर आपके पास में क्या आ जाएगा, QB आ जाएगा, और इसका कारण क्या है, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। ये अपने पास में बात हो चुकी है, ठीक है। अब इसी तरह हमारे पास में एक और त्रिभुज है, ठीक है, ये वाला डी सी क्यू, और यहाँ पे भी आपके पास में वही कहानी रहेगी। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, त्रिभुज डी सी क्यू में एफ जो है आपके पास में मध्य बिंदु है, और यहाँ पे ये भी देखिएगा कि ये जो आपके पास में ए एफ है और ये जो ई सी है ये समांतर है, तो ए एफ का जो हिस्सा है एफ पी और इस ई सी का जो हिस्सा है क्यू सी, वो भी समांतर हो जाएंगे एक दूसरे के। तो मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से आप क्या बोलोगे कि एफ तो मध्य बिंदु है और हमारे पास में दूसरी भुजा के समांतर एक रेखाखंड खींचा जाए तो वो तीसरी भुजा को समद्विभाजित करेगा मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से। तो P जो है वो मध्य बिंदु हो जाएगा किसका, DQ का, और DQ का मध्य बिंदु है तो DP बराबर PQ, DP बराबर PQ, मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। ये अपने पास में प्रूफ करना था और हो चुका है। अब जरा यहाँ पे देखना, अब आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि PQ जो है वो आपके पास में किसके बराबर है, PQ जो है वो आपके पास में, अपन ऐसा करते हैं शुरू से करते हैं ताकि जो लिखा है ना बिल्कुल वैसा आ जाए। क्यू भी लिखो बी क्यू लिखो एक ही बात है। तो बी क्यू जो है वो किसके बराबर है, पी क्यू के, और पी क्यू जो है वो किसके बराबर है, डी पी के। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे कि बी क्यू बराबर है, पी क्यू लिखो क्यू पी लिखो एक ही बात है, बराबर है किसके, पी डी लिखो डी पी लिखो एक ही बात है, पी डी के। तो बी क्यू बराबर है क्यू पी बराबर है पी डी के। तो ये चीज जो है अपन यहाँ पे प्रूव कर चुके हैं, बी क्यू बराबर क्यू पी बराबर पी डी। और इससे अपन क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पे हम बोलेंगे कि ये जो आपके पास में ए एफ और ई सी जो है इस दिए हुए विकर्ण बी डी को समत्रिभा-, समत्रिभाजित करता है, तीन बराबर हिस्सों में बांटता है। ये स्टेटमेंट आप नीचे लिख दीजिएगा और इसके साथ ही क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार कंप्लीट लुक जो है आप यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। तो इसके साथ ही अपन ने जो है यहाँ पे सारी चीज़ें जो है इस ONE-SHOT की डिस्कस कर ली है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आज का ये सेशन लगा होगा आपको शानदार, पर फिर भी मन में किसी भी तरह की शंका तो अपने पास में कमेंट बॉक्स तो है ना यार, वहाँ पे आप अपनी बात रख सकते हैं। इस सेशन के लिए मिलते, इस सेशन के लिए यहीं तक ही, मिलते हैं अपन अगले वाले सेशन में। Bye everyone.